नमस्कार साथियों, मैं मनीष मियाल आप सभी का आपके अपने चैनल LearnandShare में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, मेरे शेर और शेरनी और मेरे काजू कतलियों, हो जाओ तैयार और अब आपको होने वाला है सामाजिक विज्ञान से प्यार। तो वही बहुत दिनों से इंतजार था, बार बार में कॉल आती थी LearnandShare के नंबर पे, अरे मनीष सर इतिहास के वन शॉट कराओ, अरे मनीष सर इतिहास का वन शॉट कराओ। तो इसलिए आज इतिहास का वन शॉट लेकर कर आया हूं। आज इतिहास का वन शॉट लेकर के आया हूं और एक बात कहता हूं, कान खोल करके सुन लीजिएगा, जब जब मुझे कुछ चुनने का मौका मिलेगा तो सबसे पहले मैं मेरे देश को चुनूंगा। मुझे कुछ भी चुनने का मौका मिलेगा मैं सबसे पहले अपने देश को चुनूंगा। इसलिए भी आज भी इतिहास में मैंने जो चुना है यूरोप के राष्ट्रवाद और भारत के राष्ट्रवाद में मैंने क्या कहा, मैं मेरे देश को पहले चुनूंगा। इसलिए मैं भारत में राष्ट्रवाद लेकर के आया हूं। मेरे लिए मेरा देश सर्वोपरि है, यूरोप का राष्ट्रवाद बाद में, पहले मेरे भारत का राष्ट्रवाद। और विश्वास दिलाता हूं आज इस एक डेढ़ घंटे के वीडियो में, इस वन शॉट में आपके दिलों में, आपकी हर खून की बूंद में सामाजिक विज्ञान का तो प्यार दौड़ने ही लगेगा, इतिहास से भी प्यार आप लोगों को हो जाएगा और उसके साथ साथ क्या है, जो राष्ट्रवाद की भावना है वो भी हमारे अंदर दौड़ने लगेगी। ये राष्ट्रवाद क्या है आपके अंदर अमर हो जाएगा। और हमेशा एक बात ही कहता हूं इस वन शॉट को शुरू करने से मेरे प्यारे बच्चों, कि कुछ भी हो, कैसी भी स्थितियां रहे, राष्ट्र सबसे ऊपर रहना चाहिए। जीवन समर्पित करना है, राष्ट्र को समर्पित करना है। तन मन धन ये जीवन राष्ट्र तुझको समर्पित करता हूं, ये समर्पित हमें करना है, ये समर्पण पूरा राष्ट्र को हमें देना है। तो जो हमारी जो सीरीज चल रही है वो है अंतिम वार सीरीज। मैं काफी वन शॉट्स करा चुका हूं। ये अंतिम वार सीरीज ये बोर्ड टॉपर का निशाना है, आपको बोर्ड टॉपर बनाना है। अभी भी अगर आप लोग नहीं पढ़ते हो, अगर अभी भी आप नहीं जगते हो तो फिर बहुत देरी हो जाएगी, बहुत बुरी स्थिति हो जाएगी। अगर अभी भी आपका सपना है बोर्ड टॉपर बनने का तो प्लीज दोस्तों प्लीज जगो और ये अंतिम वार सीरीज देखते रहो और बोर्ड टॉपर पर निशाना लगाओ। तो पर आज, आज हमारे टारगेट्स क्या-क्या रहेंगे, हमें क्या-क्या पढ़ना है। प्रथम विश्व युद्ध और भारत के बारे में पढ़ेंगे, सत्याग्रह जानेंगे क्या है, रोलेट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, आंदोलन के भीतर अलग-अलग धाराएं, चौरी चौरा कांड, सविनय अवज्ञा की ओर, साइमन कमीशन, नमक यात्रा और सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा की सीमाएं और फाइनली सामूहिक अपनेपन का भाव। यह पूरे चैप्टर का कंटेंट है जो कि हमें आज पढ़ना है। तो शुरू करते हैं राष्ट्रवाद। पर सबसे पहले तो मैं ये बता देना चाहता हूं कि मेरे बहुत से शेर और शेरनी, मेरे बहुत से काजू कतली नए जुड़े हुए हैं। अब वो ये देख रहे होंगे यार सर ने हिस्ट्री पढ़ा है, हिस्ट्री पढ़ा है, हिस्ट्री का मतलब तो बोरिंग है, हम्म, हिस्ट्री का मतलब तो बहुत ऐसे नींद आने लग जाएगी।
तो ये रुक जाओ रुक जाओ, भागो मत भागो मत। देखो हिस्ट्री, हिस्ट्री का मतलब क्या होता है? हिस्ट्री का मतलब होता है, कभी बहुत ध्यान से पढ़ना, ये हिस्ट्री को हाई स्टोरी बोलता है। हाई स्टोरी किससे दोस्ती करनी है? कहानियों से दोस्ती करनी है हमें। हाई स्टोरी है, हिस्ट्री नहीं है, हाई स्टोरी है, ये कहानियां हैं। और आज जो कहानी पढ़ने जा रहे हैं, अमर गाथा है हमारे वीरों की, अमर गाथा है हमारे शहीदों की, अमर गाथा है बापू की, और अमर गाथा है उस हर इंसान की जिसने संघर्ष करा हमारे देश के लिए और अंग्रेजों को लात मार करके बाहर निकाला। याद रखिएगा, ये संघर्ष, ये संघर्ष जो है हमेशा नमन होता रहना चाहिए। और जो आग हमारे महापुरुष जगा करके हमें गए हैं, जो चिंगारी हमें जगा करके गए हैं राष्ट्रवाद की, वो सदैव सदैव क्या है, ज्वलित रहनी चाहिए, जलती रहनी चाहिए। तो शुरू करते हैं। अब आपके दिमाग में सवाल बहुत सी बार आता है कि सर अंग्रेज भारत आए, ये अंग्रेज भारत आए तो आए क्यों? बाबा रे बाबा, क्या काम पड़ा, इतना क्या विशेष लगाव था भारत से कि वो भारत आ गए, कारण तो बताओ सर। तो मेरी पहले बात सुनो, पहली बात सुनो कि अंग्रेज, देखो अंग्रेज जिसे हम लोग कहते हैं, देखो अंग्रेज का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि ब्रिटिशर्स, हाँ हमने अंग्रेज सभी को बोलते, पर हमने अंग्रेज किसको बोला? ब्रिटिशर्स को बोला। देखो हमारे देश में ना अंग्रेजों से पहले भी बहुत से लोग आए। सबसे पहले जो आया ना चौदह सौ अट्ठानवे में कौन आया? पुर्तगाल का इंसान आया, जिसका नाम था Vasco da Gama. Vasco da Gama, Vasco da Gama Bharat आया चौदह सौ अट्ठानवे में। क्यों आया भारत? भारत वो आया यार वहां जाऊंगा व्यापार करूंगा। अब एक बात बताओ, भारतीय सबसे ज्यादा मशहूर किसमें, किस चीज में मशहूर, किस चीज में है, किसमें? मसालों में। हाँ हाँ सही बात है, मैंने ये बात बोली, उसने मसाला लगाया, उसने उसको ये बात बोली मसाला। तो मसालों में हम लोग क्या है, बहुत एक्सपर्ट है, और मसालों के लिए हमेशा भारत क्या है, फेमस रहा है। तो मसालों का व्यापार करने के लिए भारत आया चौदह सौ अट्ठानवे में, वो यहाँ पर आया और इतना व्यापार कर करके गया भाई, जब वो जाता था ना तो जहाज के जहाज भर करके ले जाता था और यूरोप में बहुत पैसा कमाता था, खूब बेचता था उन्हें, खूब दुगनी रकम पे और खूब पैसा कमाया। ऐसा हुआ। फिर डच भी आए, डच कौन से? नीदरलैंड वाले। फ्रेंच भी आए, फ्रांस वाले, ठीक है, ये सब आए। और उसके बाद फिर अंग्रेजों ने सोचा हम क्यों ना जाए। अब अंग्रेजों की कहानी सुनना, अंग्रेजों की कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो अंग्रेजों में क्या है, वहां पर एक मर्चेंट कंपनी है, मर्चेंट कंपनी, मर्चेंट कंपनी या आप ये कह सकते हैं व्यापारियों का समूह है, व्यापारियों का समूह है, व्यापारियों का समूह है। वो व्यापारियों का समूह, देखो व्यापारी की तो बुद्धि यही होती है कि प्रॉफिट होना चाहिए, लाभ होना चाहिए। जब इन व्यापारियों ने देखा है पुर्तगाल वाले कमा के ला रहे हैं, डच वाले कमा करके ला रहे हैं, फ्रेंच वाले कमा करके ला रहे हैं, तो हम क्यों ना कमा करके लाए। तो इन्होंने क्या करा, ये चले गए वहां की रानी के पास, रानी के पास चले गए। रानी ने बोला, ये क्यों गए रानी के पास? रानी के पास एक पत्र लेकर के गए। कौन सा पत्र लेकर के गए? <laughs> कौन सा पत्र लेकर के गए? साइन करवाने वाला पत्र लेकर के गए। रानी के पास गए, एलिजाबेथ वहां की रानी थी। रानी को बोला, रानी जी, रानी जी, इस पत्र पर साइन कर दीजिए। बोले किस चीज का पत्र है? रानी जी हम भारत जाना चाहते हैं व्यापार करने के लिए। क्यों जाना चाहते हो तुम भारत व्यापार करने के लिए? बोले रानी जी वहां से प्रॉफिट बहुत होता है हमें। तो बोले उस प्रॉफिट में हमें क्या मिलेगा? बोले रानी जी सब कुछ आपका ही आपका है, आप साइन तो करो। तो रानी बोलती है, ओ उन लोगों को पट्टो बेवकूफ हो गया। बोले क्या बात हुई रानी जी? बोले बात यह हुई, भारत जाओगे किस नाम से जाओगे?
किस नाम से जाओगे, नाम तो बताओ अपनी कंपनी का। तो उन्होंने बोला बात तो सही है रानी जी। तो बोले नाम रानी जी आप ही बता दो। तो बोले नाम एक काम करो, क्या नाम करना है, तुम कहां जा रहे हो? बोले रानी जी हम इंडिया में जा रहे हैं। कहां जा रहे हो? इंडिया में जा रहे हो। इंडिया किधर है? बोले ईस्ट में है रानी जी। तो ईस्ट में है और तुम एक कंपनी के रूप में जा रहे हो, इसलिए इसका नाम क्या रख दो, ईस्ट इंडिया कंपनी रख दो। ईस्ट इंडिया कंपनी का नाम रख दिया गया। 31 दिसंबर 1599 में क्या हुआ भाई साहब, लग गई सील, ईस्ट इंडिया कंपनी के लेटर पर लग गई सील, और वो क्या है, भारत आ जाती है। ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में भारत आ जाती है, वो व्यापार करती है, काफी लंबे समय तक व्यापार करती है। फिर सत्रह सौ सत्तावन में, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध और सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध, ये दोनों जीतने के बाद क्या होता है, ईस्ट इंडिया कंपनी थोड़ी सी प्रबल दावेदार हो जाती है, ईस्ट इंडिया कंपनी थोड़ी सी ताकतवर हो जाती है। वो अब यहां से क्या है, व्यापार के साथ साथ राजनीति भी करना शुरू कर देती है। और जब व्यापार के साथ राजनीति करती है तो सबसे ज्यादा भारतीयों से ज्यादा जो दुख होता है, भारतीयों से ज्यादा अगर किसी को बहुत बुरा लगता है तो वो ज्यादा लगता है अंग्रेज। जो इंग्लैंड में बैठी सरकार है, जो इंग्लैंड में बैठी क्राउन है, रा, राजा रानी है, उन्हें बहुत बुरा लगता है। बोले यार राजनीति करने का काम तो हमारा है, तुम राजनीति क्यों कर रहे हो, तुम राजनीति मत करो। इसलिए फिर क्या होता है, सत्रह सौ तिहत्तर से सत्रह सौ तिहत्तर से कानून आने शुरू होते हैं, रेगुलेटिंग एक्ट या चार्टर एक्ट जिसे हम लोग बोलते हैं वो आना शुरू होते हैं और धीरे धीरे आते जाते हैं। फिर अठारह सौ सत्तावन में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद से अठारह सौ अट्ठावन से ईस्ट इंडिया कंपनी को हटा दिया जाता है और किसका राज चलता है, क्राउन का राज चलता है। क्राउन के राज का मतलब है राजा रानी का राज, वहां के संसद का राज, वहां की पार्लियामेंट का राज, ठीक है। तो क्राउन का राज चलना अठारह सौ अट्ठावन से चलता है। मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत में राज कर रही है वो 1600 से लेकर के सत्रह सौ सत्तावन तक ही कर रही है। अठारह सौ अट्ठावन से क्या है, क्राउन का राज आ जाता है या राजा रानी का राज पूरे देश पर आ जाता है। फिर यहां से अठारह सौ अट्ठावन से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक राजा रानी राज करेंगे और उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद युगों युगों तक यहां पे कौन राज करेगा, भारत की जनता। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद युगों युगों तक ये जो है राज करेगा वो कौन करेगा, भारत की जनता करेगी। पर बच्चों ये सत्रह सौ सत्तावन से लेकर करके उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो पीरियड है, सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो पीरियड है, ये जो एक सौ नब्बे साल है ना बच्चों, ये एक सौ नब्बे साल है ना, आज आप समझ पाएंगे किस प्रकार से हमारे महापुरुषों ने बलिदान दे दे करके के, दे दे करके के क्या है, ये आजादी हमें दी है। ये आजादी मूल्यवान है, देश का संविधान है वो मूल्यवान है, देश की व्यवस्था है मूल्यवान है, ये आजादी जानी नहीं चाहिए। तो अब हम बढ़ते हैं आगे।
अब जानते हैं प्रथम विश्व युद्ध और भारत। आप सभी को पता है जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, वो 1914 से लेकर के 1918 तक हुआ है। 1914 से लेकर के 1918 तक क्या है, प्रथम विश्व युद्ध होता है। और प्रथम विश्व युद्ध में दो पार्टियां, दो ग्रुप लड़ते हैं, जिसमें एक तरफ क्या है, ब्रिटेन भी होता है। अब ये बात आप ध्यान रखिएगा, जहां जिधर ब्रिटेन है उधर क्या होगा, भारत होगा। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी, भारत ने ब्रिटेन की तरफ से विश्व युद्ध में भाग लिया। इसके दो कारण है भारत ने ब्रिटेन की तरफ से विश्व युद्ध में भाग लिया। पहला तो दबाव रूप से कारण था कि ब्रिटेन ने दबाव बना रखा था कि भाई भारत क्या है, हमारी तरफ से ही भाग ले, मतलब भारत के लोग क्या है, हमारी तरफ से लड़े, भारत में से हम लोग सेनाएं बनाए जो भारत की तरफ से लड़े। पहली बात ये। दूसरी बात यह थी कि जो भारत के बड़े-बड़े दिग्गज नेता थे उस समय, उन्होंने यह सोचा कि अगर हम अंग्रेजों की तरफ से युद्ध लड़ेंगे और अंग्रेज कल को युद्ध जीत गए तो खुश होकर के गए हमें क्या है, आजाद कर देंगे, खुश होकर के हमें आजाद कर देंगे कि जैसे कि मोगैम्बो खुश हुआ तो वो हमें खुश होकर के आजाद कर देंगे। ये बात सत्य थी कि 1914-18 में जब युद्ध खत्म हुआ तो अंग्रेज जो है, ब्रिटेन है, वो क्या है, युद्ध जीत जाता है। वो युद्ध जीत जाता है, परंतु वो भारत को आजाद नहीं करता, बल्कि यहां के लोगों पे क्या कर देता है, कर बढ़ा देता है, टैक्स बढ़ा देता है। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, सर टैक्स बढ़ाया क्यों? अरे भैया, जब वहां पर क्या है, युद्ध लड़ने गए तो युद्ध लड़ने जा रहे हैं तो क्या है, वहां पर कोई डांडिया तो लेकर के जाने नहीं है, वहां पे तो गोले बारूद बंदूक लेकर के जानी है, और वहां पे जो आपके सैनिक लड़ रहे हैं उनको खाना भी खिलाना है, उनका ध्यान भी रखना है, उनके लिए सारे हथियार भी चाहिए, तो उन सबका पैसा कहां से आएगा? उन सबका पैसा हम लेंगे भारत से। तो भारत से क्या है, भारत के लोगों पर उन्होंने कर बढ़ा दिया, टैक्स बढ़ा दिया, हर चीज को महंगी कर दी और पैसा हड़पने लगे। इसके साथ साथ उन्होंने जबरन भर्ती करी, जबरन भर्ती करी, जबरन भर्ती, पंजाब से लोगों को उठा उठा करके जबरन बोला गया कि चलो आप क्या है आर्मी में भर्ती हो, चलो आपको आर्मी में भर्ती कराए, जबरन भर्ती करी गई। तो इससे क्या है, इससे गुस्सा भारत के लोगों का बिल्कुल टॉप पर पहुंच जाएगा। इससे जो गुस्सा है भारत के लोगों का टॉप पर पहुंच जाएगा। अब भी दो तीन स्थितियां ऐसी होगी, एक विश्व युद्ध का खत्म होना, उसके बाद कर बढ़ा देना, जबरन भर्ती करना विश्व युद्ध में, और विश्व युद्ध के दौरान भारतीयों के हजारों भारतीयों का युद्ध में मर जाना, उसके बावजूद भी, उसके बावजूद भी क्या है, भारत को आजाद ना करना और भारत की और भी जो स्थिति है वो बुरी कर देना। और इसके बाद एक चीज होगी 1919 में, वो हम लोग पढ़ेंगे, that is the Rowlatt Act. Rowlatt Act जिसे काला कानून भी कहा जाता है, ये रोलेट एक्ट, ये सभी चीजें हो गई। तो अब जरूरत एक ऐसे इंसान की है जो क्या है, अंग्रेजों को समझा सके, अंग्रेजों को दबा सके है और अंग्रेजों के क्या है, लात मार करके क्या है, देश से बाहर निकाल सके। एक ऐसे इंसान की जरूरत थी, एक ऐसा इंसान जिसके पास क्या है, हुनर है देश को एक करने का, जिसके पास ऐसी शक्ति है, ऐसी ताकत है कि सभी जाति, सभी धर्म, सभी लिंग, सभी लोगों को एक कर करके सिर्फ और सिर्फ देश के लिए आवाज उठाने के लिए एकत्रित कर सकता है। एक ऐसे नेता की जिसके जब वो चले तो क्या है, हजारों लाखों की संख्या उसके पीछे चलने लगे। एक ऐसे नेता की जिसका नाम सुनकर के अंग्रेज भी बोले कि यार नेता हो तो ऐसा हो। और नेता कौन है, कौन थे हमारे लीडर? हमारे लीडर थे बापू। महात्मा गांधी जनवरी 1915 में भारत लौटे। अभी महात्मा गांधी जी क्या है, जो हमारे बापू है, वो जनवरी 1915 में भारत लौटते हैं। तो इतने समय थे कहाँ ये? उतने समय दक्षिण अफ्रीका में थे। दक्षिण अफ्रीका में आप सभी को पता है रंग के आधार पर बहुत बड़ा भेदभाव होता है, काले गोरे के बीच में बहुत बड़ा भेदभाव होता है। तो इसलिए वहां पर उनके लिए भी बापू क्या है, लड़ाई लड़ रहे थे। जो इंसान, जिस इंसान के मन में क्या है, प्रेम का भाव होता है, जिस इंसान के मन में सभी के प्रति समानता का भाव होता है, वो जगह नहीं देखता, वो स्थान नहीं देखता, वो सिर्फ और सिर्फ क्या है, संघर्ष करना शुरू कर देता है। वो उन लोगों की आजादी के लिए लड़ना शुरू कर देता है। तो बापू की वही विचार थे। और जब बापू 1915 में भारत लौटे, फिर धीरे धीरे यहाँ की भारत के समझा लोगों को, पूरे भारत का दौरा करा और 1916 के बाद से 1917 से तो उन्होंने अपने आंदोलन चला दिए। तो जब 1919 के दौर तक आएंगे तो पूरे भारत को एक ऐसा नेता मिल चुका है जो क्या है, तैयार है देश को आजाद कराने के लिए। अब बापू भारत आ चुके हैं और भारत को आजाद करा करके ही जो भारत की गद्दी है, भारत की जो सत्ता है और भारत का जो भविष्य है, वो हम युवाओं के हाथ में सौंप कर कर जाएंगे। अब जानते हैं सत्याग्रह का मतलब। बहुत सी बार मतलब उठता है सत्याग्रह। सत्याग्रह है क्या? सत्य शब्द को तोड़ करके पढ़िए, सत्य पर आग्रह, on the basis of truth. हम ट्रूथ के बेसिस पर रिक्वेस्ट करेंगे, आग्रह करेंगे कि हाँ भाई, हम सत्य बोल करके आग्रह कर रहे हैं। बापू हमेशा सिर्फ और सिर्फ एक ही बात कह रहे हैं कि अगर आपकी लड़ाई अन्याय के खिलाफ है, अगर आपकी लड़ाई अन्याय के खिलाफ है, अगर आपकी लड़ाई शोषण के खिलाफ है, तो आपको किसी भी शारीरिक बल की जरूरत नहीं है, आपको किसी ताकत की जरूरत नहीं है। बापू कहा करते थे, मैं कौन सा बॉडी बिल्डर हूं भाई, मैं भी तो लड़ रहा हूं। तो बापू सिर्फ और सिर्फ हमेशा एक ही बात कहते थे कि अगर आपकी लड़ाई अन्याय के खिलाफ है, शोषण के खिलाफ है, तो आपको ताकत की, शारीरिक ताकत की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपका संघर्ष होना चाहिए और संघर्ष सत्य के आधार पर होना चाहिए। और किस आधार पर होना चाहिए? अहिंसा के आधार पर होना चाहिए। बापू हिंसा से नफरत करते थे, बापू हिंसा से नफरत करते थे कि हिंसा नहीं होनी चाहिए, अहिंसा होनी चाहिए। और ये हम देखेंगे पूरे भारत में राष्ट्रवाद के दौरान कि किस प्रकार से बापू समय समय पर लोगों को जागरूक करते रहेंगे और कहेंगे कि अहिंसा से हमें आजादी चाहिए, अहिंसा से हमें आजादी चाहिए। अब सबसे पहला सत्याग्रह 1917 में दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ किसानों के लिए संघर्ष करा। ये कहां पर करा? ये चंपारण में करा भी।
चंपारण कहां पर है? बिहार में है। भैया बिहार की धरती बहुत सच में पवित्र धरती है। ये बिहार की वो धरती है जहां से बापू ने अपनी राजनीतिक करियर की शुरुआत करी, चंपारण से शुरुआत करी। वहां के किसानों के उत्थान के लिए बापू ने आवाज उठाई। बिहार की वो धरती है जहां पर राजेंद्र बाबू जैसे लोगों का जन्म हुआ है। बिहार की वो धरती है जहां पर भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई है। बिहार सच में बहुत महान है भैया, और भारत की तो हर एक एक जमीन का जो टुकड़ा है वो महान है। और भारत माता ने तो सिर्फ और सिर्फ अगर जन्म दिया है तो सपूतों को ही जन्म दिया है। और सच में सच में जब कभी मैं गांधी को पढ़ता हूं, कभी मैं पटेल को पढ़ता हूं, कभी मैं डॉक्टर अंबेडकर को पढ़ता हूं, कभी मैं भगत सिंह को पढ़ता हूं, मुझे सच में बहुत दुख होता है कभी कभार कि हमारी आज की जनरेशन किधर जा रही है, कहां है उनका ध्यान, क्या करना चाहते हैं वो देश के लिए, समझ में नहीं आ रहा। सिर्फ खाना पीना जीना यही जीवन रह गया है। इसके साथ बात कर लूं, वो बात नहीं करती, वो बात नहीं करता। अरे क्या जीवन है भाई, इन महापुरुषों ने ऐसे ही जीवन त्याग दिया क्या देश के लिए? मैं सच में जब इन महापुरुषों को पढ़ता हूं, मैं आपको एक बात हमेशा कहता हूं कि पूरी दुनिया में है ना, पूरी दुनिया देश के, भारत के महापुरुषों को नमन करती है, और आप लोग दुनिया की तरफ भाग रहे हैं, पता नहीं आप क्या कर रहे हैं। पर सिर्फ इतना कहता हूं, अभी भी समय है, ये जो जीवन है ना, सिर्फ और सिर्फ समर्पित राष्ट्र को कर दीजिए, और उसके अलावा आपको किसी को नहीं करना। तो चंपारण बिहार के ऐसे शुरू करता है, तो वहां पे जो बागान की व्यवस्था होती है किसानों के लिए संघर्ष करने के लिए बापू जाते हैं। फिर 1917 में दूसरा आंदोलन करते हैं गुजरात के खेड़ा जिले में किसानों की फसल खराब हो जाने और प्लेग की महामारी के कारण खेड़ा के जिले के किसान लगान चुकाने की हालत में नहीं थे। तो गुजरात के खेड़ा में क्या है, 1917 में वहां फसल खराब हो जाती है और एक महामारी चल रही होती है प्लेग, जैसे कि आज कोरोना की महामारी चल रही है, उसी समय क्या है प्लेग की महामारी चल रही होती है और उस समय क्या है फसल पूरी खराब हो जाती है, तो किसान क्या है लगान नहीं दे पाते, टैक्स नहीं दे पाते हैं, कर नहीं दे पाते हैं ब्रिटिश सरकार को। तो बापू ब्रिटिशों से आंदोलन कर करके क्या है उनका कर कम करवाते हैं, उनका लगान कम करवाते हैं। फिर तीसरा आंदोलन कर रहे हैं बापू 1918 में सूती कपड़ा कारखानों के लिए। ये आंदोलन कहां पर होगा? ये आंदोलन होगा अहमदाबाद में। सत्याग्रह आंदोलन करा है, जो सूती कपड़े के कारखाने उन मजदूरों के लिए भी आंदोलन करा है। मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताता हूं। फरवरी 1916, फरवरी 1916 में जब बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में बापू अपने भाषण देने गए, बापू को बुलाया गया, अतिथि के तौर पे बुलाया गया, और इसलिए बुलाया गया कि वहां पे क्योंकि उन्होंने अफ्रीका में आंदोलन चलाया, तो बापू को बुलाया गया। बोले बापू आइए आप। तो वहां पे बापू ने सबके भाषण सुने, कोई उद्योगपतियों की बात कर रहा है, कोई अमीरों की बात कर रहा है, कोई किसी की बात कर रहा है। बापू बोले, बापू ने बोला यार मेरे किसान भाइयों की बात कौन करेगा, मेरे गरीबों की बात कौन करेगा, मेरे मजदूर भाइयों की बात कौन करेगा। और जब तक हम मजदूरों की, गरीबों की, पिछड़ों की बात नहीं करेंगे, देश आजाद नहीं हो सकता। और आजादी के लिए हम सबको एक होना पड़ेगा। बापू के विचार शुरू से ही अमर रहे हैं और ये हमारे बापू हैं, ठीक है। बापू बैठे हुए हैं, बापू चिंतन में हैं कि देश के लिए क्या करना है।
अब बढ़ते हैं रोलेट एक्ट की तरफ। रोलेट एक्ट जिसे हम लोग काला कानून कहते हैं, ये काला कानून का नाम किसने दिया है? ये नाम महात्मा गांधी जी ने दिया है, बापू ने काला कानून का नाम दिया है। और रोलेट एक्ट लेकर के कौन आया? रोलेट एक्ट लेकर के आया ये चोर, ये चोर है साहब, यह गद्दार है। यह सिडनी रोलेट जो है यही क्या है, भारत में रोलेट एक्ट लेकर के आया, इसी के नाम से रोलेट एक्ट का नाम दिया गया। और इस रोलेट एक्ट में क्या कहा गया सुनिएगा, राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने और राजनीतिक कैदियों को दो साल तक बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद रखने का अधिकार दिया गया। तो बिना मुकदमा चलाए गए तक दो साल के लिए आपको क्या है, जेल में डाल दिया जाएगा। तो बापू कहते हैं बिना दलील, बिना अपील और बिना वकील वाला क्या है, ये कानून है। मतलब आप ना तो अपनी दलील रख सकते हैं, ना आप अपील कर सकते हैं, भाई आप कोर्ट जा ही नहीं सकते ना। आज तो ये ना चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपको कोर्ट में पेश करना जरूरी, ना आप दलील रख रहे हैं, ना अपील कर रहे हैं, और ना आपको वकील रखने का मौका दिया है। और बापू ने इसे क्या कहा है, काला कानून का। तो रोलेट एक्ट लेकर क्या है, ये काला कानून था राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने की, क्योंकि इनको पता था ये जो गोरे लोग हैं ना, ये अंग्रेज गद्दार थे, ये इनको पता था कि भैया हम युद्ध क्या है, युद्ध तो जीत गए, पर अगर हम लोगों ने भारतीयों को आजाद कर दिया तो सारा पैसा खाना पानी का कहां से आएगा, दवाई दारू का पैसा कहां से आएगा हमारे लिए, तो भारत को आजाद कर नहीं सकते। और आजाद नहीं करेंगे तो वो आंदोलन उठाएंगे, क्योंकि वहां पर एक ऐसा शख्स आ चुका है जो चुप बैठेगा नहीं, चुप बैठेगा नहीं, वो लठ लेकर के चलता है सारे दिन, डांडी <laughs> डंडी लेकर के चलता है। क्यों चलता है, उसका भरोसा नहीं, कभी भी ऐसे हमारे दे और हमें पहुंचा दे, ठीक है ना। उस बॉडी बिल्डर नहीं है वो, पर उसके जो विचार है ना वो बहुत अमर है। उसके एक बार बोलने पर हजारों लोग खड़े हो जाते हैं। तो उन्होंने क्या करा कि एक ऐसा कानूनी लेकर के आ जाओ जिससे क्या हो जाए कि ये आवाज दबा दी जाए, ये आवाज दब जाए, लोग बोले ही ना। तो दो साल लोग तक के लिए बिना वकील के, बिना अपील के, बिना दलील के इंसान को पकड़ के जेल में डाल दिया जाता था अगर आप अंग्रेजों के खिलाफ बोलते हैं तो। सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू को गिरफ्तार कर लिया गया। अब एक बात ध्यान रखिएगा, पंजाब क्या है, पंजाब मुख्य केंद्र बना हुआ है। पंजाब में क्या है, मुख्य रूप से विरोध होगा रोलेट एक्ट का, बापू की हड़तालें चलेंगी, बापू हैं सत्यपाल किचलू, सैफुद्दीन किचलू, सत्यपाल, ये सभी लोग क्या है मुख्य रूप से आंदोलन कर रहे हैं। सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू दोनों पंजाब में, इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया जाता है। जैसे ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा वैसे क्या होगा, आंदोलन भड़क जाएगा। मार्शल लॉ लागू कर दिया गया और जनरल डायर ने कमान संभाली। अब मार्शल लॉ का मतलब यह होता है कि जो पूरी की पूरी पावर है वो आर्मी के हाथ में आ जाती है, मिलिट्री के हाथ में आ जाती है। मिलिट्री की परमिशन के अनुसार ही सारे काम होते हैं। तो मार्शल लॉ लागू कर दिया गया, पूरे अमृतसर में मार्शल लॉ लागू कर दिया गया और जनरल डायर ने कमान संभाल ली। और जनरल डायर ने साहब एक ऐसा इंसिडेंट करा, एक ऐसी घटना को अंजाम दिया साहब कि आज तक भी आंखों में आंसू आते हैं, आज भी दुख होता है। तो आइए वो जानते हैं वो घटना क्या है। वो घटना है जालियांवाला बाग हत्याकांड। बहुत सच में बहुत बड़ा हत्याकांड।
लोग बैसाखी का जश्न मनाने जालियांवाला बाग में गए थे। लोग सरकार की दमनकारी नीतियों का विरोध करने के लिए जालियांवाला बाग में गए थे। कितना दमन, कितना शोषण अंग्रेजों ने करा है कि दमन कर रहे हैं और उसके बावजूद भी वो मार्शल जो जनरल डायर है, मार्शल लॉ लगा करके क्या है कि वहां पर अंधाधुंध गोलियां लोगों पर चला देता है। और मेरे भारत के भोले लोग नहीं समझ पाए कि अमृतसर में मार्शल लॉ लग चुका है। वो चले गए और उनके सबके घुसते ही बिल्कुल जालियांवाला बाग के सारे गेट बंद कर दिए गए और डायर ने अंधाधुंध गोलियां चला दी। कितना दुख सहा है हमारे महापुरुषों ने, फिर जाकर के हमें आज़ादी मिली, ठीक है ना। और जो लोग कहते हैं कि आज़ादी ऐसे ही आई है, ऐसे नहीं आई साहब, आज़ादी में बहुत संघर्ष लगा है। तेरह अप्रैल को जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जालियांवाला हत्याकांड हुआ। सालाना बैसाखी मेले के लिए लोग जमा हुए थे। दमनकारी कानून का विरोध प्रकट करने के लिए एकत्रित हुए। दो कारण के लोग वहां गए थे, एक सालाना बैसाखी बनाने के लिए और एक जो दमन दमनकारी कानून है कौन सा, रोलेट एक्ट, उसके लिए। इन दोनों के लिए गए थे वहां पर कि बैसाखी भी हम लोग बना लेंगे और कानून है वो भी हम लोग उसका विरोध करेंगे। जनरल डायर हथियारबंद सैनिकों के साथ वहां पहुंचा और जाते हो उसने मैदान से बाहर निकलने के सारे रास्तों को बंद कर दिया। तो वो सारे अपने सैनिकों के साथ जिनके पास खूब हथियार थे वो वहां उनके साथ पहुंचा और सारे गेट, सारे दरवाजे वहां के बाग के बंद कर दिए और अंधाधुंध गोलियां चला दी। लोग भागते भागते वहां एक कुआं है, उस कुएं में कूद गए। साहब आज भी है ना, आज भी वहां कुएं पे है ना दाग खून के धब्बे हैं। आज भी आपको वहां गोलियां, बुलेट्स देखने को मिलेंगी, उसके निशान देखने को मिलेंगे, छेद आपको देखने को मिलेंगे, छेद हमें देखने को मिलेंगे। ये संघर्ष सहा है, ये अंग्रेजों ने शोषण हम पे करा है, दमनकारी नीतियां जो है अंग्रेजों की चलाई है। और पर मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि अगर भारत पर किसी ने राज करा है, भारत पे अगर किसी ने शोषण करा है, तो ये भारत माता ने ऐसे सपूतों को जन्म जरूर दिया है जो इनका क्या है बदला जरूर लेगी। उधम सिंह जैसे लोग, उधम सिंह, शहीद भगत सिंह जैसे लोग इस देश में पैदा हुए हैं जो उनका बदला जरूर लेंगे। जालियांवाला बाग हत्याकांड का बदला जरूर ये लोग लेंगे, ठीक है। तो अब इनको मार दिया गया और फिर बाद में क्या है, जब और लोगों ने विरोध करा तो इनको बिल्कुल लोगों को नाक रगड़वाते सड़क पर चला रही है ब्रिटिश सरकार। ये शोषण है, जुल्म है, क्या है ब्रिटिशर्स ने देश के लोगों के ऊपर करा। अब जानते हैं खिलाफत आंदोलन। सबसे पहले बड़ी बात है कि खिलाफत आंदोलन है क्या। खिलाफत आंदोलन को आपको समझना होगा। जब विश्व युद्ध वन हुआ तो विश्व युद्ध में क्या था, एक तरफ था ब्रिटेन, ठीक है, तो जो ब्रिटेन वाला साइड है ना वो क्या हो गया, जीत गया। और ब्रिटेन वाले के अपोजिट साइड में क्या था, जर्मनी था। तो अब जर्मनी क्या है, जर्मनी हार गया और उनके साथ क्या था, एक ऑटोमन एम्पायर था।
ओटोमन साम्राज्य था, जिसे हम आज क्या है टर्की बोलते हैं, और हिंदी में जब हम उसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो उसे हम तुर्की बोलते हैं। तो ओटोमन साम्राज्य था, तो ये ओटोमन साम्राज्य अब क्या होता है, जब भी लड़ाई होती है तो जो टीम जीत गई ना वो दूसरे ऑपोजिशन वालों को ऐसी स्थिति कर देती है कि वो वापस जीवन में खड़े ना हो पाए, कभी हमसे युद्ध ना लड़ पाए। तो उन्होंने जर्मनी पर तो इतना पैसा लाद दिया, इतना कर्जा उनके ऊपर चढ़ा दिया कि जिससे उनकी बहुत बुरी स्थिति हो गई। और यही कारण था कि दूसरा विश्व युद्ध भी हिटलर के मन में इतनी गुस्से की भावना पैदा हो जाती है कि भाई मैं वापस बदला लेकर के रहूंगा, और इसीलिए हिटलर दूसरा विश्व युद्ध कराता है। पर जब जर्मनी को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया गया तो फिर बात आती है ओटोमन साम्राज्य की, और सोचते हैं ब्रिटिशर सोचते हैं कि ओटोमन साम्राज्य का क्या करा जाए। तो ओटोमन साम्राज्य के लिए यह सोचा गया कि ओटोमन साम्राज्य को तोड़ दिया जाए। ओटोमन साम्राज्य बहुत बड़ा है, हम यूरोप में राष्ट्रवाद में पढ़ चुके हैं ये ओटोमन साम्राज्य के बारे में, वो बहुत बड़ा है ओटोमन साम्राज्य। और ओटोमन साम्राज्य में क्या है, एक जो वहां का राजा हुआ करता था उसे हम सुल्तान कहते हैं, ठीक है, वो सुल्तान वहां पे बैठा करता था। ये सुल्तान बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसी सुल्तान को क्या कहा जाता है, इसी सुल्तान को कहा जाता था खलीफा। क्या कहा जाता था? खलीफा कहा जाता था। अब जब ओटोमन एम्पायर को तोड़ दिया गया, अलग-अलग राज्यों में बांट दिया गया, तो वहां के सबके हर, हर जगह के सुल्तान क्या है अलग-अलग हो गए। ओटोमन साम्राज्य कमजोर हो गया, खलीफा जो है, खलीफा की शक्तियां कमजोर हो गई। और ये खलीफा कितना इंपॉर्टेंट है आप इस बात का अंदाजा लगाइएगा कि अगर कोई भी मुसलमान कुछ भी काम करता था तो खलीफा से परमिशन होती थी। खलीफा बहुत एक इस्लाम में एक धार्मिक गुरु की तरीके था, जैसे क्रिश्चियनिटी में पोप है, इस प्रकार से बहुत बड़ा ऊंचा दर्जा था उनका। खलीफा की सभी लोग बात मानते थे, खलीफा के सभी मुस्लिम समुदाय के जो लोग हैं वो बात मान रहे हैं, खलीफा की बहुत इज्जत कर रहे हैं। तो जब एक खलीफा की शक्तियां कमजोर हो गई, और ये खलीफा कौन है, खलीफा जो पैगंबर मोहम्मद साहब थे उनके वंशजों में से था, तो इसलिए सभी मुसलमानों के लिए बहुत क्या है प्रतीक था कि हमारे धार्मिक गुरु हैं। सभी बातें इनसे पूछ करके होती थी। जब इनकी स्थिति कमजोर करी गई और हुआ, इनकी शक्तियां कमजोर कर दी गई, तो इन्होंने सारी जगह अपने दूत भेजे। भारत में वो दूत आए, बोले जाओ और ये संदेश दो कि खलीफा की शक्तियों को कमजोर करा जा रहा है, इसलिए ब्रिटेन को बर्बाद करा जाए। तो ब्रिटेन, भारत में ब्रिटेन का ही राज था, तो वो दूत यहां पर आए और यहां के मुसलमानों से मिले, बोले कुछ ना कुछ तो करो। फिर दो बंधु कौन कौन से, मोहम्मद अली और ये शौकत अली, ये दोनों आगे आते हैं, बोले हाँ खलीफा को बचाना तो बहुत जरूरी है, खलीफा की शक्तियों को बचाना बहुत जरूरी है। खलीफा हमारे लिए क्या है, एक प्रतीक है, एक सिंबल है, खलीफा को इसलिए हमें बचाना बहुत जरूरी है। तो इन दोनों ने क्या करा, एक खिलाफत समिति बनाई, एक खिलाफत कमेटी बनाई 1919 में, और क्या है उसका विरोध करना, ब्रिटिशर्स का विरोध करना शुरू कर दिया। तो अब बापू ये सोच रहे थे कि यार रोलेट सत्याग्रह क्या है, थोड़ा सा विफल हो गया। जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद रोलेट सत्याग्रह थोड़ा सा विफल हो गया। तो अब विफल हो गया है रोलेट सत्याग्रह, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें जब तक हम आंदोलन सही से नहीं कर सकते, जब तक क्या है हिंदू मुसलमान साथ मिलकर के आंदोलन नहीं करेंगे, तब तक हम आंदोलन में सफल नहीं हो सकते। और अब ये बहुत अच्छा मौका है कि क्या है मुसलमान खलीफा के नाम पर एक हो जाएंगे।
तो बापू ने क्या करा, जब मौके पर चौका लगाया तो बापू ने सभी मुसलमानों को बोला कि हम तुम्हारी खिलाफत आंदोलन में सफल, अ, मो-, साथ देंगे, तुम हमारा असहयोग आंदोलन में साथ दो। दोनों का उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ एक ही है, ब्रिटेन को तबाह करना, ब्रिटिशर्स को भारत से भगाना। इसलिए इस नाम से क्या है, खिलाफत आंदोलन में खलीफा के नाम से सभी जो भारत के मुसलमान हैं वो सभी एक हो जाते हैं और असहयोग आंदोलन में जो बापू का भी सहयोग करते हैं और खलीफा में भी, अ, सभी मुसलमानों का साथ भारतीय देते हैं। मार्च 1919 में मुंबई में एक खिलाफत समिति का गठन करा गया। खिलाफत समिति का गठन करा जाता है मार्च 1919 में, जिससे कि क्या हो कि आंदोलन चलाया जाए। असहयोग क्यों? अब सबसे बड़ा सवाल आता है असहयोगी आंदोलन क्यों? तो असहयोग इसलिए, अपनी प्रसिद्ध पुस्तक हिंद स्वराज 1909 में महात्मा गांधी ने कहा था अगर भारत के लोग अपना सहयोग वापस ले ले तो साल भर के भीतर ब्रिटिश शासन ढह जाएगा और स्वराज की स्थापना हो जाएगी। तो बापू देखो 1909 में कहां पर है? दक्षिण अफ्रीका में, क्योंकि भारत तो कब आए? भारत तो जनवरी 1915 में आए। वहां पे बैठे बैठे बापू ने किताब लिखी हिंद स्वराज। हिंद मतलब इंडिया, वहां का स्वराज, स्वराज का मतलब क्या होता है? सेल्फ रूल। सेल्फ रूल, हमारा राज चलेगा, खुद का राज चलेगा, देश के लोगों का राज चलेगा। तो हिंद स्वराज किताब क्या है, बापू ने लिखी 1909 में, और उसमें बापू ने कहा कि अगर, अगर भारतीय अंग्रेजों को समर्थन करना बंद कर दे, अगर भारतीय ठान लेके हमें अंग्रेजों को समर्थन नहीं करना है, उन्हें सपोर्ट नहीं करना है, तो एक साल के अंदर अंदर क्या है, अंग्रेज भारत छोड़ कर के भाग जाएंगे। एक साल के अंदर अंदर भारत छोड़ करके भाग जाएंगे। पर ऐसा हो नहीं पाया, ऐसा हो नहीं पाया। ये हिंद स्वराज की जो मैंने किताब है वो आपको दिखाई। अब आते हैं असहयोग आंदोलन पे। तो ये जो असहयोग आंदोलन है, ये असहयोग का जो विचार बापू के दिमाग में से निकला कि हमें असहयोग करना चाहिए। असहयोग का सिर्फ और सिर्फ इतना सा मतलब है, हम सपोर्ट नहीं करेंगे, हम सपोर्ट नहीं करेंगे। जैसे मान लो कि कोई एक नेता है, रैली निकाल रहा है और उसके आगे पीछे दो तीन लोग हैं, हमारा नेता कैसा हो, हमारा नेता कैसा हो, इस जैसा हो, इस जैसा हो। अब लोग, बाकी लोग सपोर्ट ही ना करें, वो क्या है, असहयोग, कि हम लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। बस यहां पर भी यही बात है कि हम अंग्रेजों का सपोर्ट नहीं कर रहे। अंग्रेज कपड़े बेचते हैं, आप मत खरीदो। अंग्रेज कोई सामान बेचते हैं, आप मत खरीदो। अंग्रेज कोई काम करते हैं, आप मत मानो। असहयोग करना है। तो ये जो असहयोग का जो विचार है, जो बापू के दिमाग में पनपा, यह आंदोलन कैसे बन सकता है? और आंदोलन बनने के लिए सबसे जरूरी था हिंदू मुस्लिम की यूनिटी होना, तो वो तो हो चुकी है, वो तो हो चुकी है ना, क्योंकि खलीफा के नाम पर मुसलमान सारे एक हो गए और बापू उनके साथ जुड़ गए। तो पूरे देश में बापू ने और शौकत अली, मोहम्मद अली बंधुओं ने क्या है, वहां पे रैलियां निकाली, लोगों से मिले जुटे और असहयोग आंदोलन की शुरुआत करी। और असहयोग आंदोलन क्या है, कुछ चरणबद्ध तरीकों से होगा, स्टेप बाय स्टेप होगा। तो असहयोग आंदोलन कैसे होता है, पदवियां लौटा देनी चाहिए और सरकारी नौकरियां, सेना, पुलिस, अदालतों, विधायी परिषदों, स्कूलों और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना चाहिए। तो सबसे पहले बापू कहते हैं पदवियां लौटा देनी चाहिए। पदवियां मतलब टाइटल्स, टाइटल्स आपको दे रखे जैसे आपने देखा नहीं होगा कभी किसी को आ, कोई बहुत अच्छा टाइटल, राजा, राजा साहब, ठीक है, ये वो है, ये जो टाइटल दिए होते हैं ना, ये टाइटल लौटा दो। जो भी टाइटल आपको सरकार ने दिए वो आप लौटा दो। क्यों? क्योंकि ये एक तरीके से क्या दिखा रहा है कि आप सरकार के, सरकार के फेवरेट लोगों में से हो। जब आपको सरकार ने कोई पदवी दी है, कोई आपको टाइटल दिया है, तो सरकार, आप तो उनके विरोध में बोलोगे नहीं, इसलिए क्या करो, पदवियां लौटा दो। सरकारी नौकरियां कर रहे हो वो छोड़ दो, उनकी सेना में हो वो छोड़ दो, पुलिस में हो वो छोड़ दो, अदालत, विधायी परिषद सब कुछ उनकी छोड़ दो, और उनकी जो विदेशी वस्तुएं हैं उनका क्या करो, बहिष्कार करो। किसी भी ब्रिटिशर की बनाई कोई भी वस्तु आप मत खरीदिए, जो भी खरीदनी है क्या खरीदिए, जो भारत के लोगों की बनाई हुई है वही वस्तु आप खरीदिए। तो इसीलिए विदेशी वस्तुओं की क्या है, होली जलाई जाती है। तो जैसे यहाँ पर भी जो लोग हैं वो होली जला रहे हैं, क्योंकि बापू ने कहा है कि कपड़ों की क्या है, होली जलाओ, विदेशी कपड़ों की होली जलाओ। तो यहां से असहयोग आंदोलन शुरू हो जाता है। अगर सरकार का दमन रास्ता अपनाती है तो व्यापक सविनय अवज्ञा अभियान भी शुरू कर दिया जाएगा। देखो अब यहां पर असहयोग, सविनय अवज्ञा, ठीक है, एक हम लोग जब एप्लीकेशन लिखते हैं तो हम क्या लिखते हैं, सिविल योर्स ओबीडिएंटली, हम आपके बहुत आज्ञाकारी। यहां पर हम आपके आज्ञाकारी नहीं है, हम अवज्ञा करेंगे, हम आपकी बात नहीं मानेंगे, आपके कानूनों को भी नहीं मानेंगे। तो सरकार, बापू कह रहे हैं कि यहां तक तो असहयोग आंदोलन में तो हम लोग सिर्फ और सिर्फ वस्तुओं का ही बहिष्कार करेंगे, अगर सरकार नहीं मानती है तो हम सविनय अवज्ञा भी चला देंगे, जिसमें हम कानूनों का भी उल्लंघन करेंगे, हम कानून भी अंग्रेजों के नहीं मानेंगे। आखिरकार दिसंबर 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में एक समझौता हुआ और असहयोग कार्यक्रम पर स्वीकृति की मोहर लगा दी गई। थोड़ा सा शुरुआत में क्या है, कांग्रेस समर्थन में नहीं थी कि भाई हम खिलाफत आंदोलन के नाम पर असहयोग चलाएं, किस प्रकार से आंदोलन को मिक्सअप करें। फिर बापू ने फाइनली उन्हें समझा ही लिया कांग्रेस के सभी नेताओं को, और दिसंबर 1920 में कांग्रेस के जो नागपुर अधिवेशन उसमें एक पूरा समझौता हुआ कि असहयोग आंदोलन हमें सफल पूर्वता चलाना है। तो बहुत सी बार जो है ना बच्चों को एक डाउट रहता है कि बापू ने रोलेट सत्याग्रह वापस क्यों ले लिया। रोलेट सत्याग्रह वापस इसलिए हुआ क्योंकि वहां पर जालियांवाला बाग हत्याकांड हो जाता है, और असहयोग आंदोलन इसलिए वापस हो गया क्योंकि 1922 में <clears throat> चौरी चौरा कांड हो जाएगा। ओके, और आगे हम लोग देखते जाएंगे। अब आंदोलन के भीतर अलग-अलग धाराएं, अलग-अलग धाराएं का मतलब यह है कि शहरों में किस प्रकार से आंदोलन हो रहा है, असहयोग आंदोलन है शहरों में किस प्रकार से हो रहा है, गांवों में किस प्रकार से हो रहा है, और जहां पे बड़े-बड़े बागान हैं वहां पे किस प्रकार से आंदोलन हो रहा है, तीनों धाराओं को हम लोग देखेंगे। असहयोग खिलाफत आंदोलन, देखो दोनों नाम अब साथ चल रहे हैं, असहयोग और खिलाफत, ठीक है, क्योंकि खिलाफत नाम जोड़ना बहुत जरूरी था, इसी नाम से जो देश के सभी मुसलमान हैं एक हैं अभी असहयोग आंदोलन में। तो असहयोग खिलाफत आंदोलन जनवरी 1921 में शुरू होता है।
सभी ने स्वराज के आह्वान को स्वीकार तो किया, लेकिन उनके लिए उसके अर्थ अलग-अलग थे। बस यही थोड़ी सी क्या है दिक्कत हो गई। स्वराज को सबने एक्सेप्ट कर लिया, बापू की बात को सबने मान लिया कि हाँ हमें हमारा राज चाहिए, पर सबका अर्थ अलग-अलग था। किसान ये सोचता था कि हमारा कर कम कर दिया जाए, हम आजाद हैं। कोई राजा महाराजा वही सोच रहा है हमारे जो राजा है उनको अच्छी सुविधाएं मिलती रहे तो हम लोग आजाद हैं। कोई ये नहीं समझ पाया कि इस भारत माता को आजाद कराना बहुत जरूरी है और उस आजादी को समझना बहुत जरूरी है। ये बात आप देखिएगा कि 1930, 31, 32, 40 तक भी लोगों को ये बात अच्छे से महसूस नहीं होगी हमें देश को आजाद करवाना है। सब सिर्फ और सिर्फ जो अपनी भावना है उन्हें आजाद करवाने पे लगे हुए हैं, परंतु फिर भी बापू के आह्वान पे पूरा देश क्या है एक हो जाएगा। ये है हमारे बापू और बापू को हम करते हैं नमन। शहरों में आंदोलन जानते हैं, हजारों विद्यार्थियों ने स्कूल और कॉलेज छोड़ दिए। सबसे पहले जब भी कभी आंदोलन होता है तो यही बात कही जाती है कि जो सरकार की सेवाएं हैं आप उनको क्या है बहिष्कार करें। तो उस समय भी यही हुआ कि स्कूलों में हजारों विद्यार्थियों ने क्या है स्कूल और कॉलेज छोड़ दिए। हेडमास्टर और शिक्षकों ने इस्तीफे दे दिए कि बोलो हम भी नहीं पढ़ाएंगे। वकीलों ने मुकदमे लड़ना बंद कर दिया, जितने वकील उन्होंने सबने मुकदमा केसेस लड़ना बंद कर दिया। मद्रास के अलावा ज्यादातर प्रांतों में परिषद चुनाव का बहिष्कार किया जाने लगा। परिषद चुनाव, जैसे आप ये बात देखिए, जैसे हमारे राज्यों में चुनाव नहीं होते उस प्रकार के चुनाव, तो मद्रास के अलावा, मद्रास के अलावा ज्यादातर राज्यों में क्या है परिषद के चुनाव का बहिष्कार करा गया कि कोई भी भारतीय परिषद के चुनाव नहीं लड़ेगा। विदेशी सामानों का बहिष्कार किया गया, शराब की दुकानों की पिकेटिंग की गई और विदेशी कपड़ों की होली जलाई जाने लगी। देखो विदेशी सामानों का बहिष्कार, विदेशी सामानों का बहिष्कार, जो विदेशी कपड़े हैं उनकी होली जलाई लगे, जो सामान की दुकानें हैं उनकी क्या है पिकेटिंग करने लगे। जितनी भी कोई भी सामान उन सबकी दुकानों की पिकेटिंग, खास करके जो शराब की दुकान है उनकी पिकेटिंग। पिकेटिंग का मतलब क्या होता है, घेराव कर लेना, जो दुकान है उसका घेराव कर लेना, आने जाने का जो रास्ता उसे बंद कर देना। और यहां से देखो दो संदेश बापू के जाते हैं। एक तो क्या है कि आप जो विदेशी कपड़े हैं, विदेशी चीजें आप उनको त्याग दो। दूसरा, शराब जैसी चीजें त्यागो, जो शरीर भी जो है हमारा सही रहे और हमारा घर परिवार है वो भी कुशल रहे। तो ये आप देखिएगा एक दुकान है उसको लोगों ने बंद कर रखा है। तो शराब की पिकेटिंग और होली जलाई गई विदेशी कपड़ों की। 1921 से 22 के बीच विदेशी कपड़ों का आयात आधा रह गया। तो अब जो बाहर से विदेशी कपड़े आ रहे थे सिर्फ और सिर्फ एक साल के अंदर बिल्कुल आधा हो गया। 102 करोड़ से सत्तावन करोड़ के रुपए पे व्यापार आ गया। देखो ब्रिटिशर्स को कितना बड़ा झटका लगा। ऐसे ही आज हम लोग कहते हैं कि जो चाइना का माल है हमें उसे बंद करना चाहिए, क्योंकि चाइना के माल से चाइना को बहुत बड़ी कमाई हो रही है। पर देखिए आज की जो स्थितियां हैं वो अलग है और उस समय की स्थिति अलग है। चाइना का जो माल आज हम लोग ले रहे हैं उसमें हमें भी बेनिफिट नजर आ रहा है, क्योंकि चाइना का माल सस्ता आता है। और एक बात मैं हमेशा यही पढ़ाता हूं कि अगर हम दुनिया में शांति स्थापित कर सकते हैं तो सिर्फ और सिर्फ उसके लिए एक ही चीज है, वो है व्यापार। व्यापार ही है जो पूरी दुनिया में क्या है शांति स्थापित करके रख सकती है, बाकी कोई भी दूसरी चीज नहीं जो शांति बनाए रखे। विदेशी व्यापार में पैसा लगाने से इनकार कर दिया। किसने इनकार कर दिया? जो भारतीय व्यापारी है, जो भारतीय व्यापारी हैं बड़े-बड़े, उन्होंने क्या है, विदेशी व्यापार में पैसा लगाने से मना कर दिया कि हम किसी भी विदेश के व्यापार में पैसा नहीं लगाएँगे। केवल भारतीय कपड़े पहनने लगे तो भारतीय कपड़ों मिलो और हथकरघों का भी उत्पादन बढ़ने लगा। अब विदेशी कपड़ों की होली जलाने लगे, विदेशी कपड़े खरीद नहीं रहे तो सिर्फ और सिर्फ भारत के कपड़े खरीदेंगे और भारत में जो उत्पादन हो रहा है उसकी क्या है, उत्पादन बढ़ेगा, लोगों की इनकम बढ़ेगी, लोगों की आय बढ़ेगी। तो यहाँ पे क्या है, भारतीय कपड़े मिलों का, हथकरघों का, जैसे कि आप भारतीय जो संस्कृति है उसके अनुसार जो बनी हुई चीजें हैं उनको आप देखिए, जो हाथों से बनी, बहुत मेहनत से बनाई जाती है। पर अब देखिए सबसे जो बड़ी दिक्कत यहाँ पर आएँगी वो ये आएँगी कि आप छह महीने एक साल तक विदेशी कपड़ों का बहिष्कार कर लेंगे, डेढ़ साल दो साल तक आप विदेशी चीजों का बहिष्कार कर लेंगे, पर कब तक, कब तक आप विदेशी चीजों का बहिष्कार करेंगे? क्योंकि ये बात ध्यान रखिएगा कि जो अंग्रेजों की चीज है ना वो सस्ती है, अंग्रेजों की जो चीज है वो सस्ती है, और जो भारत के जो लोगों ने चीज बना रखी है वो महँगी है। भारत के लोगों की जो चीज है वो महँगी है। आज भी तो ये चीज हो रही है, चाइना का हम बहिष्कार करने को तैयार है, पूरा भारत तैयार है, पर जो चाइना का फोन चार हजार में जिन फीचर्स के साथ मिलता है वही फोन भारतीय कंपनी का या किसी दूसरी कंपनी का लेते हैं दस हजार बारह हजार का मिलता है। तो क्यों इंसान छह सात हजार रुपये ज्यादा लगाता है? तो इसीलिए क्या है कि ऑप्शन जब आता है ना तो इंसान सस्ती तरफ चुन ही लेता है। ये अर्थशास्त्र का भी नियम कहता है कि इंसान सस्ती चीज को चुन लेता है। और जब आपने पढ़ाना छोड़ दिया, आपने सारे काम धंधे छोड़ दिए, फिर और आप फिर यह भी है कि आप महँगी चीज कैसे खरीदोगे। तो इसलिए धीरे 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 असहयोग आंदोलन क्या होता जाएगा, असफल होता जाएगा, धीमा होता जाएगा। अब आंदोलन धीमा पड़ने लगा। खादी का कपड़ा महँगा होता था और गरीब उसे नहीं खरीद सकते थे। तो जो खादी का कपड़ा है, जिस बापू कह रहे हैं खादी का कपड़ा पहनो, वो बहुत महँगा था, उसे गरीब नहीं खरीद पा रहे थे। अब अगर आपको ऐसे आंदोलन चलाने हैं तो वैकल्पिक भारतीय संस्थानों की स्थापना जरूरी है। आपको ज्यादा से ज्यादा भारतीय उद्योग लगाने की जरूरत है, आपको ज्यादा से ज्यादा भारतीय टेक्नोलॉजी की जरूरत है, जिससे कि आप ज्यादा से ज्यादा उत्पादन करके सस्ते में बेच सको। जैसे कि मैंने यहाँ पे टेक्नोलॉजी की आपको फोटो दिखाई। अब आते हैं ग्रामीण इलाकों में किस प्रकार से विद्रोह हो रहा है। अवध में संन्यासी बाबा रामचंद्र किसानों का नेतृत्व कर रहे हैं, तो बाबा रामचंद्र किसानों का नेतृत्व कर रहे हैं। बाबा रामचंद्र इससे पहले फिजी में गिरमिटिया मजदूर के तौर पर काम कर रहे थे। देखिए ये आपको मैप में दिख रहा होगा, ये वाला जो एरिया है ये फिजी का एरिया है, ठीक है। तो फिजी में बा, बाबा रामचंद्र गिरमिटिया मजदूर थे। गिरमिटिया मजदूर का मतलब ये है कि जब अंग्रेजों का हमारे देश में राज चल रहा था तो इन्होंने क्या है काफी जगहों पे मजदूर भेजे, एग्रीमेंट के तहत मजदूर भेजे। ये इतिहास का जो तीसरा चैप्टर है भूमंडलीकृत विश्व का बनना, उसमें भी आप इसके बारे में पढ़ेंगे, गिरमिटिया मजदूरों के बारे में। तो गिरमिटिया मजदूर का मतलब सिर्फ इतना सा कि एग्रीमेंट के तहत बाहर विदेशों में काम करने के लिए भारतीय लोगों को भेजा गया वो मजदूर। किसानों को बेगार करने के खिलाफ थे। अब ये क्या थे, बाबा रामचंद्र के कुछ तीन चार मुद्दे थे, उनमें से एक था किसानों को बेगार। बेगार का मतलब ये होता है कि बिना पैसों के मेहनत करवाना, काम करवाते जा रहे, काम करवाते जा रहे, पर उनको पैसा नहीं दे रहे। तो इसमें जो क्या बोला, किसानों की बेगार। किसानों की बेगार कैसे कि भैया जितना किसान उत्पादन कर रहा है ना, जितना उत्पादन कर रहा है उससे ज्यादा तो सरकार उससे कर ले रही है।
मतलब उसने कमाए सौ रुपए हैं और सरकार कर एक सौ बीस रुपए का ले रही है, तो भैया पहले तो बीस रुपए तो वो ऊपर से और लाए और फिर सरकार को दे, मतलब इसके पास तो कुछ नहीं बचाना। वो जो भी मेहनत कर रहा है, जो भी काम कर रहा है, बिना पैसों के ही तो कर रहा है। तो ये क्या हो गई, बेगार हो गई। तो बाबा रामचंद्र कहते हैं इस किसानों की बेगार के खिलाफ थे, ये बेगार नहीं होनी चाहिए। पट्टेदार के तौर पर उनके पट्टे निश्चित नहीं होते थे। वो ये चाहते थे कि जो किसान है उनके पट्टे निश्चित हो जाए, उनकी जमीन के जो पट्टे हैं वो निश्चित हो जाए, जिससे क्या हो कि जो क्या है, नहीं तो अंग्रेज क्या करते थे, उनको कभी इस जमीन से उठाकर उस जमीन पे, जमीन पे जमींदारों का अधिकार नहीं होना चाहिए, ये बाबा रामचंद्र चाहते हैं। किसानों की मांग थी कि लगान कम किया जाए। देखो अब किसानों की क्या क्या मांग है, लगान कम कर दिया जाए, टैक्स कम कर दिया जाए, बेगार खत्म हो, मतलब अब टैक्स कम हो जाएगा, खत्म हो जाएगा तो हमारी तो बेगार बची जाएगी, हमें तो पैसा मिलने लग जाएगा। दमनकारी जमींदारों का सामाजिक बहिष्कार किया जाए, दमनकारी जो जमींदार है उनका सामाजिक बहिष्कार किया जाए। सामाजिक बहिष्कार का मतलब समझ रहे हैं आप, अंग्रेज नहीं समाज बहिष्कार करें, मतलब जो देश के लोग हैं ना वही क्या करें, समाज का बहिष्कार करें। देश के लोग ही क्या है जो है जमींदारों का बहिष्कार करें, समाज जो है क्या है उनका बहिष्कार करें, तभी जाकर के क्या होगा, मजा आएगा। 1921 में जब आंदोलन फैला तो तालुकदारों और व्यापारियों के मकानों पर पहले हमले होने लगे, बाजारों में लूटपाट होने लगी और अनाज के गोदामों पर कब्जा कर लिया गया। देखो तालुकदार और जमींदार एक ही बात है, तालुकदार और जमींदार एक ही बात है। जैसे जैसे आंदोलन फैला गया तो तालुकदार और व्यापारियों के मकानों पर हमला करना शुरू कर दिया, बाजारों पर लूटपाट होने लगी, अनाजों के गोदामों पर कब्जा कर लिया गया। पूरी तरीके से मतलब जो जमींदार है उनको दबाया गया कि भाई आप जो किसानों के साथ अन्याय कर रहे हो वो अब अन्याय सहन नहीं होगा। और पूरे भारत में, पूरे भारत में तालुकदारों को, जमींदारों को जो सेवाएं हैं वो देना बंद कर दी। अंग्रेजों को सेवाएं, जो बेसिक सेवाएं नाई की, धोबे की, वो सेवाएं देना भी बंद कर दी। जैसे कि एक नाई की दुकान है और वहां पर लिखा हुआ है साफ साफ ब्रिटिशर्स नॉट अलाउड, ठीक है, ब्रिटिशर्स वहां पर नहीं है। ये बाहर एक अंकल बैठे हैं, ये भैया अपनी शेविंग करवा रहे हैं, ठीक है, शेविंग कर, करवाते ही ये सीधे असहयोग आंदोलन में भाग जाएंगे, ठीक है। अब आते हैं बागानों में स्वराज। वो अठारह सौ उनसठ के इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट के तहत बागानों में काम करने वाले मजदूरों को बिना इजाजत बागान से बाहर जाने की होती थी और ये इजाजत उन्हें विरले ही कभी मिलती थी। तो जो बागानों पे जो बड़े-बड़े बागान होते हैं जहाँ पे एक ही प्रकार की खेती करी जाती है, जैसे चाय की, कॉफ़ी की, गन्ने की, उन बागानों में क्या है जो मजदूर काम कर रहे हैं उनको सिर्फ और सिर्फ बहुत ही उन बागानों को छोड़ करके बहुत कम ही बाहर जाने की क्या इजाज़त हुआ करती थी। तो इसलिए ये लोग चाहते थे कि हमें भी क्या है हमारे गाँव, हमारा घर जाने की परमिशन मिले, तो ये भी आंदोलन में जुड़ते जाएंगे। आप एक जैसे ये आप मैंने आपको यहाँ पर एक बागान की फोटो दिखाई है, कॉफ़ी की खेती है। एक बात को आप ध्यान रखिएगा कि सभी लोग है ना, सभी लोग, सभी भारतीय उस समय आजादी चाहते हैं, सभी भारतीय आजादी चाहते हैं, पर सभी की आजादी के जो मायने हैं, आजादी के जो गोल है, आजादी के जो लक्ष्य हैं, वो सबके अलग-अलग हैं। कोई ये चाहता है कि अगर हमारे लगान, हमारा टैक्स कम हो जाए तो हम आजाद हैं। कोई ये चाहता है कि अगर हम लोगों को हमारे राज्य सेफ रहे तो हम आज़ाद हैं। कोई चाहता है कि जो हमारे राज्य की जो सीमा है उसमें सरकार कोई हस्तक्षेप ना करे तो हम आज़ाद हैं। आज़ादी का जो मतलब है ना वो सबके लिए अलग-अलग है। तो अब जानते हैं चौरी चौरा कांड के बारे में, ठीक है। चौरी चौरा कांड क्या है देखो, और कोई भी जो इंसिडेंट हुआ, कोई भी जो हत्याकांड या कुछ भी हुआ, उसे किसी जगह के नाम से दिया जाता है। जैसे जालियांवाला बाग हत्याकांड, तो जालियांवाला बाग में हुआ इसलिए जालियांवाला बाग हत्याकांड। चौरी चौरा भी जो है ये क्या है, गाँव है, कहाँ पे है, गोरखपुर में। गोरखपुर में, गोरखपुर कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश में। वहां पर एक जगह है चौरी चौरा, वहां पर हुआ। अब ये हम उस समय में हैं, हम 1922 की फरवरी की मैं आपसे बात कर रहा हूं, और ये वो दौर जब चल रहा है जब क्या चल रहा है, पूरे भारत में असहयोग आंदोलन चल रहा है, और ये चौरी चौरा कांड ही क्या है, एक ऐसी जगह इंसिडेंट बन जाएगा जिसके कारण बापू क्या है असहयोग आंदोलन को वापस ले लेंगे। तो फरवरी 1922 की घटना की बात कर रहा हूं। बापू ने पूरे भारत में कह रखा है कि आप जहां पर भी हो, जहां कहीं भी हो, सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही चीज करनी है, और वो चीज क्या है, आपको बहिष्कार करना है। आपको अंग्रेजों के सामान का बहिष्कार करना है, शराब का बहिष्कार करना है, पिकेटिंग करो दुकानों की, विदेशी कपड़ों की होली जलाओ। तो इसी प्रकार से क्या है, चौरी चौरा क्या है, कपड़ों की एक बहुत बड़ी मंडी थी। चौरी चौरा कपड़ों की क्या थी, एक बहुत बड़ी मंडी थी। और जब कपड़ों की बहुत मंडी थी, लोगों ने क्या है, बहिष्कार करना शुरू कर दिया, विरोध करना शुरू कर दिया, अंग्रेजों का विरोध वहां पर शुरू करा। और जब जब अंग्रेजों का विरोध हुआ है, अंग्रेजों ने सिर्फ और सिर्फ एक ही काम करा, विरोध को दबाने की कोशिश करी, विरोध का दमन करने की कोशिश करिए। तो उन जब विरोध चल रहा है तो दो लोगों को पकड़ के क्या है, पुलिस थाने में ले जाती है, और थाने में ले जाकर के क्या है, उनको जेल में डाल देती है। और जब जेल में डाल दिया गया, लोगों को मारा गया, तो वहां पे लोग क्या है, पुलिस थाने में पहुंच गए, थाने पे पहुंच गए लोग और बोला छोड़ दो हमारे भाइयों को, छोड़ दो हमारे भाइयों को, नहीं तो बहुत बुरा असर तुम लोगों का होगा, तुम्हारी कोई खैर नहीं होगी, छोड़ दो। तो ब्रिटिश पुलिस वाले क्या है, बंदूक लेकर क्या है, ठिशुम ठिशुम। अब देखो अंग्रेजों से बड़ा बुद्धू कोई नहीं है। कभी कभार आप सोचोगे नहीं हम बहुत बड़े बुद्धू हैं, तो आप ऐसा मत सोचिए, अंग्रेज बहुत बड़े बुद्धू थे। बाहर इतनी बड़ी भीड़ थी और बंदूक में सिर्फ तीन चार गोली लेकर के आए, उनकी गोलियां हो गई खत्म। और जैसे ही गोलियां खत्म हुई तो फिर क्या है, जो पूरी की पूरी वो जनता है वो पुलिस स्टेशन में घुस जाती है और पुलिस स्टेशन को फूंक देती है, जला देती है। मैं बात कर रहा हूं पांच फरवरी को यह घटना होती है, पांच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को, और इसी घटना को क्या है, चौरी चौरा का नाम दिया जाता है। तो बहुत से पुलिस वाले क्या है, उस हत्याकांड में मारे जाते हैं। और जब बापू को ये बात पता चलती है कि क्या है कि इस प्रकार से हिंसा हुई है, तो बापू तो हिंसा के खिलाफ थे। जैसे ही चौरी चौरा कांड के बारे में सुनते हैं, उसी समय बापू क्या है, असहयोग आंदोलन को वापस ले लेते हैं, वापस ले लेते हैं। और यहां से एक छोटी सी जो चीज हमें देखने को मिलेगी वो ये है कि बापू का जो जनाधार है, जो बापू के पीछे समर्थन में लोग खड़े हैं, वो धीरे-धीरे गिरता जाएगा। जनाधार बापू का कम होता जाएगा, बापू के समर्थन में जो लोग हैं वो कम होते जाएंगे। क्यों? क्योंकि लोग ये चाह रहे हैं कि हमें आजादी मिले, चाहे प्यार से मिले और चाहे पत्थर से मिले, पर आजादी मिलनी चाहिए। तो जब यहाँ पे जो चौरी चौरा कांड में जो लोग थे वो बापू को कह रहे हैं, बापू कर क्या रहे हो आप, क्यों बार बार मैं आंदोलन वापस ले रहे हो? वो उन्होंने हमारे दो भाइयों को पकड़ा, हमारे ऊपर गोलियाँ चलाई, हमारे हजारों लोगों को मार रहे हैं, कभी कहीं कभी कहीं, और आप आंदोलन पे आंदोलन ले रहे हैं। बापू कह रहे हैं नहीं, ऐसी बात नहीं, अहिंसा से रास्ता चाहिए। और अहिंसा से देखिए जाएँगे, ऐसी बात नहीं ब्रिटिशर्स अहिंसा से जाएँगे भी, पर हजारों लोग शहीद होकर के हमारे इस आज़ादी के लिए गुजरे। तो चौरी चौरा कांड में क्या है कि पूरे पुलिस स्टेशन को फूंक दिया जाता है। 5 फरवरी 1922 की वो घटना है। तो यहाँ से क्या है, असहयोग आंदोलन की कहानी जो हो जाती है वो दी एंड हो जाता है असहयोग आंदोलन। और यहाँ से अब एक बात यह ध्यान रखिएगा कि 10 मार्च को, 10 मार्च को बापू को पुलिस अरेस्ट कर लेती है और अरेस्ट करने के बाद बापू 5-6 साल तक जो राजनीति वाले दौर है उससे अलग हो जाएँगे और सामाजिक सेवाओं में जुट जाएँगे और जो प्लेग की महामारी चल रही थी उस महामारी में लोगों की सेवा करेंगे, लोगों को मिलेंगे जुलेंगे। और उसके बाद 1930 में जब सविनय अवज्ञा आंदोलन आएगा तो फिर से बापू की एंट्री होगी। अब बढ़ते हैं सविनय अवज्ञा की ओर। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने परिषद राजनीति में वापस लौटने के लिए कांग्रेस के भीतर ही स्वराज पार्टी का गठन कर डाला। तो अब वापस देखो, प्रांतीय परिषद चुनाव हम लोग बहिष्कार कर चुके थे, अब वापस परिषद राजनीति में जो आने के लिए सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू जी ये कौन है? ये मोतीलाल नेहरू जी ये कौन है? जवाहरलाल नेहरू जी के पिताश्री हैं भैया, जवाहरलाल नेहरू जी के पिताश्री हैं। तो मोतीलाल नेहरू जी किसमें वापस से परिषद चुनाव में आने के लिए उन्होंने एक पार्टी बनाई, स्वराज पार्टी। कांग्रेस के अंदर ही अंदर एक पार्टी बना दी, स्वराज पार्टी। जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जैसे युवा नेता ज्यादा उग्र जन आंदोलन और पूर्ण स्वतंत्रता के लिए दबाव बनाए हुए थे। तो जवाहरलाल नेहरू इनके बेटे और सुभाष चंद्र बोस जी को कौन नहीं जानता, ये दोनों वहां पर पुरुष है, दोनों को हम जानते हैं। ये उग्र जन आंदोलन पर विश्वास करते थे, ये कहते थे उग्र आंदोलन होना चाहिए। वही बात है ना, चाहे पत्थर से आजादी मिले, मिलनी चाहिए हमें, हमें कोई मतलब नहीं, हम प्यार हिंसा नहीं जानते बापू, हमें तो आजादी चाहिए। तो उग्र थे, ये रिक्वेस्ट करना नहीं जानते, ये बोले थप्पड़ मार करके लेंगे, ठीक है, नहीं दोगे तो, तो आजादी तो हम लोग लेकर के ही रहेंगे। विश्वव्यापी आर्थिक मंदी का असर 1926 से कृषि उत्पादों की कीमत गिरने लगी और 1930 के बाद तो पूरी तरह धराशायी हो गई। तो अब देखिए ये वाला जो दौर चल रहा है ना, इसमें एक तो प्लेग की महामारी, प्लेग की महामारी, आर्थिक मंदी का दौर और उसके साथ साथ क्या है, आंदोलन भी चल रहे हैं, ये सभी चीजें एक साथ चल रही है। तो सोचिए किस प्रकार से हमें आजादी मिली है। तो जब आर्थिक मंदी हुई उसका असर कृषि उत्पादों पर पड़ने लगा, कीमतें गिरने लगी और 1930 तक बिल्कुल धाराशाही हो गई, बहुत कम कीमतें होने लगी, जिससे बहुत मंदी गरीबी दुनिया में आने लगी।
कृषि उत्पादों की मांग गिरी और निर्यात कम होने लगा तो किसानों को अपनी उपज बेचना और लगान चुकाना भी भारी पड़ने लगा। तो जब किसानों को क्या है, अपने उत्पाद की मांग ही नहीं मिल रही थी, जो जितना पैसा वो मांग रहे थे वो नहीं मिल रहा था, क्योंकि कृषि उत्पाद लोगों ने खरीदना ही कम कर दिया था, तो इसके कारण क्या है, वो लगान भी नहीं चुका पा रहे थे, तो और भी गुस्सा क्या है लोगों का बढ़ जाएगा। 1930 तक ग्रामीण इलाके भारी उथल पुथल से गुजरने लगे थे, जैसे कि आंदोलन की मैंने यहाँ पे आपको तस्वीर दिखाई है। अब आते हैं साइमन कमीशन। तो साइमन कमीशन को <coughs> भारत भेजा जाता है 1927-28 में भारत भेजा जाता है, और भेजा इसलिए जाता है, दो कारण है। एक तो जो 1919 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया है उसकी समीक्षा करने के लिए कि वो किस प्रकार से भारत में काम चल रहा है, और एक थोड़ा सा संवैधानिक दायरों की भी चर्चा करने के लिए कि भाई भारत में संविधान की चर्चा हो उस पर। अब इस साइमन कमीशन का भारत में विरोध होता है, क्यों होता है साइमन कमीशन का भारत में विरोध? क्योंकि उस साइमन कमीशन में एक भी इंसान भारत का नहीं, एक भी भारतीय को नहीं लिया गया। तुम हमारे देश की बात कर रहे हो, हमारे देश की व्यवस्था की बात कर रहे हो, आप हमारे ही इंसान से नहीं पूछ रहे हो। तो साइमन कमीशन का विरोध होगा। जैसे ही साइमन कमीशन 1928 में जब साइमन कमीशन भारत पहुंचा तो उसका स्वागत साइमन कमीशन वापस जाओ, साइमन कमीशन गो बैक के नारों से किया गया। कांग्रेस और मुस्लिम लीग सभी पार्टियों ने प्रदर्शनों में हिस्सा लिया। यह है साइमन, यह है साइमन। देखिए हमेशा याद रखिए, कमीशन का नाम, कानूनों का नाम मुख्य रूप से वो पर्सन के नाम पर ही रखा गया है जो मुख्य है, ठीक है। साइमन कमीशन में साइमन, जॉन साइमन जो है वो चेयरमैन थे उस कमीशन के, इसलिए इनके नाम पर साइमन कमीशन का नाम रख दिया जाता है। लॉर्ड इरविन ने अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में भारत के लिए डोमिनियन स्टेटस का गोलमाल सा ऐलान कर दिया। अब देखो डोमिनियन स्टेटस को समझने की कोशिश करो कि डोमिनियन स्टेटस है क्या। एक तो है आजादी और एक है डोमिनियन स्टेटस। इस बात को समझने की कोशिश करो। डोमिनियन स्टेटस का मतलब ये होता है कि ब्रिटिशर्स ये कहना चाहते हैं, जो उस समय वाइसरॉय थे, वाइसरॉय मतलब एक पोस्ट है, मतलब एक तरीके से जो आज का प्रधानमंत्री, वैसे वाइसरॉय पूरे देश का हेड है, ब्रिटिशर्स की तरफ से पूरे देश का हेड है। तो इन्होंने क्या करा, डोमिनियन स्टेटस की बात भारत को बोली। डोमिनियन स्टेटस का मतलब यह था कि भाई हम आपको आजाद कर देंगे, आपके सारे कानून, आपकी सारी व्यवस्था आपके हाथों में होगी, बट जो फाइनल मोहर होगी ना वो किसकी होगी, ब्रिटिश क्राउन की होगी। मतलब किसकी होगी, वहां की रानी की होगी। That is the dominion status. ये क्या कहलाएगा, डोमिनियन स्टेटस कहलाएगा। तो जो शांत नरम दल के नेता थे वो लोग मान के बोले डोमिनियन स्टेटस में क्या बुराई, फाइनल उसमें साइन की तो बात है। जैसे आज हमारे देश में राष्ट्रपति है, वैसे साइन के लिए की तो बात है, बाकी तो सारी व्यवस्था हमारी होगी। पर जो गर्म दल के नेता हैं जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जैसे लोग, वो बोले ना कैसा डोमिनियन स्टेटस, हमें तो पूरी पूर्ण स्वराज हमें चाहिए, पूरी आजादी हमें चाहिए, हमें डोमिनियन वोमिनियन में नहीं मानेंगे। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग को औपचारिक रूप से मान लिया गया। देखो उन्नीस सौ उनतीस में जो लाहौर सेशन होता है, लाहौर अधिवेशन होता है, एक बात ध्यान रखिएगा, 28 दिसंबर अठारह को कांग्रेस का गठन हो जाता है, जो कांग्रेस आज की पार्टी है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, कांग्रेस का गठन हो जाता है। और 28, 29, 30, तीन दिनों तक हर साल एक अधिवेशन कॉन्फ्रेंस हुआ करती है, जहां से पूरे देश के जो कांग्रेस के कार्यकर्ता वो मिला करते थे, बैठ के बात कर, करते थे। तो उस समय जो उन्नीस सौ उनतीस में, जो दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में अधिवेशन हुआ, कहां पर हुआ? लाहौर अधिवेशन। ये दो रूप से मुख्य था। एक तो ये कारण था कि उस समय जवाहरलाल नेहरू को क्या कर दिया गया, अध्यक्ष बना दिया गया। किसका? कांग्रेस का चेयरमैन बना दिया गया। और इंपॉर्टेंट इसलिए था, क्यों? क्योंकि जवाहरलाल नेहरू क्या थे? युवा नेता थे। तो युवा के हाथ में कांग्रेस की बागडोर आना, मतलब एक तरीके से युवा के हाथ में देश की बागडोर आना। और दूसरी बात यह थी कि यहां पे क्या है, पूर्ण स्वराज की बात होगी, पूर्ण स्वराज की बात होगी। बहुत सी बार आपके दिमाग में एक क्या है जो बत्ती गुल होती है कि सर हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर के तैयार हो गया, हमने लागू 26 जनवरी 1930 को क्यों करा? तो आज सुनो क्यों, क्योंकि जब ये 2930 में जब दिसंबर में मीटिंग चल रही थी तो इस मीटिंग में तय कर लिया गया कि 26 जनवरी 1930 को हम ये मान लेंगे कि हम आजाद हो चुके हैं, हम हमारी स्वतंत्रता मनाएंगे और हम क्या करेंगे, पूर्ण स्वराज की संकल्प लेंगे, पूर्ण स्वराज की शपथ हम लोग लेंगे कि अब हमें क्या चाहिए, पूरा का पूरा स्वराज ही हम लोगों को चाहिए, हमें पूरी की पूरी आजादी हम लोगों को चाहिए। यही कारण है कि हम 26 जनवरी 1930 को क्या है, पूर्ण स्वराज की बात करते हैं। और जब हमारा संविधान 26 नवंबर को बनकर के तैयार हो गया तो दो महीने रुकने में समझा गया कि हम उस दिन को भी हमेशा याद जीवन में रखा जाएगा। तय किया गया कि 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस पूर्ण स्वराज के लिए संघर्ष की शपथ लेंगे। ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की है, गोलमेज सम्मेलन, जो भी हम आगे पढ़ेंगे। नमक यात्रा और सविनय अवज्ञा आंदोलन, अब बापू की एंट्री वापस हो जाएगी। नमक पर कर और उसके उत्पादन पर सरकारी इजारेदारी को महात्मा गांधी ने ब्रिटिश शासन का सबसे दमनकारी पहलू बताया। नमक पर भी सरकार टैक्स लेती थी और नमक का बनाना यह भी सरकार की इजाजत से हमें करना पड़ता था। तो बापू ने क्या है, बापू ने सोचा कि अब हमें सविनय अवज्ञा करना है, जो सरकार है उसके कानूनों का उल्लंघन करना है, सरकार की कोई सी बात नहीं माननी। असहयोग आंदोलन में और सविनय अवज्ञा आंदोलन में बहुत बड़ा अंतर है कि असहयोग में हमने सिर्फ वस्तुओं को बहिष्कार करने के लिए बोला है, अब हम सरकार के कानूनों की भी बात नहीं माननी, हम सरकार के कानून भी नहीं मानेंगे। तो अब बापू ने सोचा कौन से कानून से उल्लंघन करना शुरू करें, तो बापू ने सोचा नमक सबसे बेस्ट, नमक से बढ़िया कुछ भी नहीं है। नमक क्योंकि नमक सभी का है, नमक को अमीर भी खाता है, गरीब भी खाता है, अगड़ी जाति का भी खाता है, पिछड़ी जाति का भी खाता है, हिंदू भी खाता है, मुसलमान भी खाता है। तो नमक पे ही क्या है, नमक के ऊपर ही बात छेड़ दी जाए। तो नमक पे कर ये बिल्कुल भी उनको पसंद नहीं था। तो अब उन्होंने क्या है, एक पत्र लिख करके दिया किसको, लॉर्ड इरविन को, जो उस समय वायसराय थे। तो लॉर्ड इरविन को पत्र लिख करके दिया, उसमें 11 मांगे थी।
उसमें 11 मांगे थी, तो बोले ये मान लेंगे तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं मानेंगे तो हम सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर देंगे। तो इरविन झुकने को तैयार नहीं था, इरविन झुकने को तैयार नहीं था, तो बापू ने बोला ये लाठी है ना, ये लाठी ऐसी दूँगा कि अच्छे जिंदगी भर झुकता ही चलेगा। तो बापू ने बोला ठीक है तू भी मत झुक, मैं भी नहीं झुकूँगा, मैं तो कभी झुका ही नहीं। तो उन्होंने क्या करा, महात्मा गांधी ने अपने अठहत्तर विश्वस्त वॉलंटियर के साथ नमक यात्रा शुरू कर दी। वॉलंटियर का मतलब होते हैं जो उनके साथी होते हैं, समर्थक होते हैं, जो उनके अनुयायी एक तरीके से वो समर्थन रखे। ये नमक की फोटो मैंने आपको दिखाई। यह यात्रा साबरमती में गांधी जी के आश्रम से 240 किलोमीटर दूर दांडी नामक गुजरात तटीय, तटीय कस्बे, तटीय का मतलब ये जैसे ये गुजरात है तो ये जो तट वाला क्षेत्र है समुद्र के किनारे है, ठीक है, वहाँ पे जाकर के खत्म हुई। गांधी जी की टोली 24 दिन तक हर रोज लगभग 10 मील चलती थी। एक मील में लगभग लगभग एक किलोमीटर ही होता है, तो एक किलोमीटर 24 दिन तक हर रोज 10 मील मतलब 10 किलोमीटर तक सफर किया जाता था। फिर गांधी जी जहाँ भी रुकते थे लोग उनको सुनने आते थे और लोग उनसे जुड़ते जाते थे, जुड़ते जाते थे और दांडी तक काफी लोग हो गए। 6 अप्रैल को वह दांडी पहुँचे और उन्होंने समुद्र का पानी उबालकर नमक बनाना शुरू कर दिया। यह कानून का उल्लंघन था। तो 6 अप्रैल को बापू वहाँ पे पहुँचे और नमक बना करके क्या है, कानून का उल्लंघन कर दिया। ये देखिए बापू चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं और हजारों लोग उनके पीछे आते जा रहे हैं। यह आंदोलन असहयोग आंदोलन के मुकाबले किस तरह अलग था? तो असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन किस प्रकार से अलग था वो हमें जानना है। इस बार लोगों को न केवल अंग्रेजों का सहयोग न करने के लिए बल्कि औपनिवेशिक कानूनों का उल्लंघन करने के लिए भी आह्वान किया जाने लगा। यही बात मैंने आपको बताई कि कानूनों का भी उल्लंघन करना पड़ेगा तभी जाकर के ये क्या कहलाएगा, सविनय अवज्ञा कहलाएगा। अप्रैल 1930 में जब महात्मा गांधी के समर्पित साथी अब्दुल गफ्फार खान को गिरफ्तार किया गया तो गुस्साई भीड़ सशस्त्र बख्तरबंद गाड़ियों और आ, पुलिस की गोलियों का सामना करते हुए सड़कों पर उतर आए। अब देखो अब्दुल गफ्फार खान को 1930 में क्या कर लिया, गिरफ्तार कर लिया गया। अब्दुल गफ्फार खान को गांधीयन फ्रंटियर भी बोला जाता है। अब्दुल गफ्फार खान वो इंसान है जिन्होंने जब मुस्लिम लीग, एक मुस्लिम होते हुए भी, एक मुस्लिम लीग ने जब द्विराष्ट्र सिद्धांत की सिद्धांत रखा कि हमें दो राष्ट्र होने चाहिए, एक हिंदुस्तान और एक पाकिस्तान, तो ये खुद मुस्लिम होकर के क्या है, विरोध करते हैं कि नहीं पाकिस्तान कभी नहीं बनना चाहिए। यह मुस्लिम होते हुए सदैव भारत के बनकर के रहे। यह है अब्दुल गफ्फार खान साहब। और ये जो इनकी गोद में आपको दिख रही है बच्ची, वो है आने वाले समय की, मतलब उस समय से आने वाले समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी। 5 मार्च 1931 को उन्होंने इरविन के साथ एक समझौते पर दस्तखत करा। देखो 1930 में नमक यात्रा हो चुकी है, 5 मार्च 1931 को इरविन, लॉर्ड इरविन के साथ एक समझौते पर दस्तखत करेंगे। कौन? महात्मा गांधी। इस गांधी इरविन समझौते के जरिए गांधी जी ने लंदन में होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने पर अपनी सहमति व्यक्त कर दी। पहले गोलमेज सम्मेलन का कांग्रेस का बहिष्कार कर चुकी थी। देखो गांधी जी ने इरविन समझौते में यह बात बोली। देखो तीन गोलमेज सम्मेलन हुए, 1930, 1931 और 1932।
1930, 1931, 1932 में गोलमेज सम्मेलन हुए, कहां पे? लंदन में हुए। गोलमेज सम्मेलन का मतलब इंग्लिश में बोलते हैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। राउंड क्या होगी? टेबल होगी, गोल होगी, मेज बोलते हो ना अपन इसे। गोल मेज पे क्या होगा? सम्मेलन होगी, मीटिंग होगी अपनी। तो गोल मेज सम्मेलन दिल्ली, वहां लंदन जाओ और वहां बैठ करके अपन बात करते हैं। ये बात अंग्रेजों ने बोली, तो बापू ने बोला ठीक है चल लो। तो अब क्या है, बापू दूसरी गोलमेज के लिए वहां पे चले जाएंगे। इसके बदले सरकार राजनीतिक कैदियों को रिहा करने पर राजी हो जाएगी, जैसे कि अब्दुल गफ्फार खान साहब जैसे जितने भी राजनीतिक कैदी उन सबको रिहा करने के लिए अंग्रेज सरकार मान गई। बापू ने यह बात मानी कि हम लंदन में गोलमेज सम्मेलन में आएंगे, वहां बात करेंगे, और इरविन इस बात को मान गए कि हम सभी राजनीतिक कैदियों को छोड़ देंगे। यह है इरविन का पुतला। डिशु डिशु डिशु। दिसंबर 1931 में सम्मेलन के लिए गांधी जी लंदन गए। यहां आकर उन्होंने पाया कि सरकार ने नए सिरे से दमन शुरू कर दिया, तो फिर गांधी जी वापस, अ, गोलमेज सम्मेलन में से आ जाते हैं और यहां देखते हैं कि यहाँ पर और भी ज्यादा दमन से क्या है सरकार काम कर रही है। गफ्फार खान, जवाहरलाल नेहरू दोनों जेल में थे, कांग्रेस को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। मतलब दोनों जो बड़े नेता है उनको जेल में डाल रखा था और कांग्रेस को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। ये देखिए, ये बैठे हैं बापू, ये मदन मोहन मालवीय, ठीक है, ये लोग बैठे हुए हैं और यहाँ पे बात चल रही है गोलमेज सम्मेलन में। भारी आशंकाओं के बीच महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन दोबारा शुरू कर दिया। अब देखो यही बात, बस यही कारण है कि बापू ने सविनय अवज्ञा आंदोलन बीच में बंद कर दिया। जब गफ्फार खान को सबको अरेस्ट कर लिया गया, जब दमनकारी नीतियां वापस शुरू हो गई, तो बापू ने लॉर्ड इरविन समझौता कर लिया। इरविन, गांधी इरविन समझौता उसे कहा जाता है, वो समझौता कर लिया, आंदोलन वापस हो गया। पर जब यहां पर आकर के देखा ब्रिटिशर्स तो सुधरे नहीं है, तो वाप-, आंदोलन वाप-, बापू ने वापस आंदोलन चलाया। और जब वापस आंदोलन चलाएंगे तो थोड़े से लोगों में निराशा हमें देखने को मिलेगी। अब लोगों ने आंदोलन को कैसे लिया, जो दूसरी बार, दूसरी बार जो सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा है उसको लोगों ने कैसे लिया। संपन्न किसानों ने सविनय अवज्ञा आंदोलन का बढ़ चढ़ करके समर्थन करा। जो संपन्न किसान है, जो अमीर किसान है, अच्छी स्थिति में किसान है, उन्होंने बढ़ चढ़ करके क्या है आंदोलन को समर्थन किया। फलस्वरूप जब 1932 में आंदोलन दोबारा शुरू हुआ तो उनमें से बहुतों ने उसमें हिस्सा लेने से इनकार कर दिया। किसान जमींदारों पट्टे पर जमीन लेकर खेती कर रहे थे। अब दूसरी बार जब आंदोलन शुरू हुआ तो बहुत से जो किसान है वो समर्थन में नहीं थे बापू के। बोले यार एक बार ही आंदोलन विफल हो गया तो अब क्या मतलब है आंदोलन करने का। पर फिर भी क्या है, जो ये अमीर संपन्न किसान उन्होंने समझाया लोगों को, भाई करो एक बार और आंदोलन करो। और जो गरीब किसान है वो जमींदारों से पट्टे ले लेकर के क्या है खेतीबाड़ी कर रहे थे। अमीर किसानों और जमींदारों की नाराजगी के भय से कांग्रेस भाड़ा विरोधी आंदोलन को समर्थन देने में प्राय हिचकिचाती थी। तो अमीर जो किसान है उनसे और जमींदारों की नाराजगी के भय से कि अमीर किसान नाराज ना हो जाए, जमींदार नाराज ना हो जाए, भाड़ा विरोधी आंदोलन, भाड़ा विरोधी मतलब जो भाड़ा देते हैं, जो गरीब किसान भाड़ा है एक तरीके से रेंट जो दे रहे हैं उन जमीनों का, जमींदारों को या बड़े किसानों को, उसका विरोध के आंदोलन नहीं कर रही है। तो यहां पर भी थोड़ा सा कांग्रेस का नेगेटिव पॉइंट है। ये जैसा है भैया किसान कह रहा भैया हम कर नहीं देंगे, हमें टैक्स वैक्स नहीं देना है। व्यवसायी वर्ग को क्या स्थिति थी, अब जो व्यवसायी वर्ग है, जो बिजनेसमैन है, उनकी क्या स्थिति थी।
बिजनेसमैन की क्या स्थिति? व्यवसायिक हितों को संगठित करने के लिए उन्होंने 1920 में भारतीय औद्योगिक एवं व्यवसायिक Congress, Indian Industrial and Commercial Congress बनाई। आपको ये डेफ जो फुल फॉर्म से ये हमेशा याद रखनी है, मैं स्टार बना करके जा रहा हूँ, 100% इन दोनों में से एक ना एक का तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। जो दो संगठन व्यवसायियों ने बनाई है उसका क्वेश्चन आएगा। फिर उन्नीस सौ सत्ताईस में बनाई गई भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग परिसंघ, Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, FICCI का गठन करा गया। ये एक फिक्की की मीटिंग चल रही है, उसका गठन फिक्की आज भी है, ठीक है, इसका गठन करा गया। और इनका उद्देश्य ये था कि जो भी ऐसी नीति, जो भी ब्रिटिश सरकार ऐसी नीति बनाती जो उद्योगों के व्यापारों के खिलाफ होगी, उन नीतियों का हम क्या करेंगे, विरोध करेंगे। इसमें पुरुषोत्तम ठाकुरदास जैसे नेता, बिजनेसमैन और जीडी बिरला जैसे बिजनेसमैन हम लोगों को देखने के मिलेंगे जो विरोध करेंगे। परंतु एक बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जब बापू वापस लंदन से लौट रहे हैं, गोलमेज सम्मेलन से लौट रहे हैं, तो इनमें थोड़ी सी निराशा आ जाती है कि भाई सफल नहीं हो पाए बापू। तो अब और बिजनेसमैन हमेशा एक बात ध्यान रखिए, बिजनेसमैन सिर्फ दिमाग लगाना जानता है, उसमें इतनी ताकत नहीं है कि लाठियां खा ले। कभी भी आप देखिएगा अंबानी जी हैं, वो कभी सड़कों पे उतरते क्या नहीं? कभी नहीं उतरते। वो हिंसा चाहते ही नहीं है वो लोग, डायरेक्ट फेस टू फेस बात करेंगे, हाँ बोलो भाई कितना चाहिए, कितना पैसा लगाना है, कितना इन्वेस्टमेंट करना है। तो ये लोग क्या है, ज्यादा हिंसा से इनको क्या थोड़ा सा भय लगता है। अब आते हैं सविनय अवज्ञा की सीमाएं। सविनय अवज्ञा की सीमाएं देखो, हमारे जो सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ उसमें कुछ सीमाएं हैं, उसकी कुछ कमियां रही हैं। सबसे बड़ी बात मैं जो हमेशा मैं कहता हुआ आया हूं, और डॉक्टर अंबेडकर भी कहते थे, अटल बिहारी वाजपेयी भी कहते थे, बड़े-बड़े महापुरुषों ने कहा है कि अगर भारत को किसी चीज ने बर्बाद करा है तो वो सिर्फ और सिर्फ एक चीज है, दैट इज द जातिवाद। भारत को अगर किसी चीज ने बर्बाद करा है तो वो करा है सिर्फ और सिर्फ जातिवाद। किसी बाहर के लोगों ने, चाहे वो कोई भी रहा हो, अंग्रेज रहे हो, डच रहे हो, फ्रेंच रहे हो, मुगल रहे हो, किसी ने भी अगर भारत पे राज करा वो इसलिए नहीं कर पाए कि वो लोग मजबूत थे, वो इसलिए कर पाए क्योंकि हमारी सामाजिक व्यवस्थाएं कमजोर रही। हमने बहुत बड़े वर्ग को ना पढ़ने का अधिकार दिया, ना लिखने का अधिकार दिया, ना उन्हें लड़ने का अधिकार दिया, और यहां तक कि हम उन, हमने उन्हें जीने का भी अधिकार नहीं दिया। उन्हें उन्हीं के देश में गुलाम बना करके रखा। अंग्रेजों ने तो सिर्फ और सिर्फ भारत पे 190 साल राज करा। मैं आज उस वर्ग की बात करने जा रहा हूं जो ढाई हजार, तीन हजार सालों से क्या है कि जो अपने ही देश के लोगों का शोषण सहती हुई आ रही है। मैं जी साहब मैं बात कर रहा हूं शूद्र समुदाय की, जी साहब मैं बात कर रहा हूं अछूतों की, मैं बात कर रहा हूं दलितों की। लेकिन महात्मा गांधी ने ऐलान किया कि अस्पृश्यता छुआछूत को खत्म किए बिना 100 साल तक भी स्वराज की स्थापना नहीं की जा सकती। तो बापू ने भी क्या है, बापू 1932 में जब पूना पैक्ट हो जाएगा उसके बाद बापू अस्पृश्यता पे छुआछूत पे भी काम करना शुरू कर देंगे कि, और उन्होंने कहा कि जब तक हम छुआछूत को खत्म नहीं कर देंगे तब तक हम 100 सालों तक भी क्या है आजादी नहीं पा सकते। उन्होंने अछूतों को हरिजन यानी ईश्वर की संतान बताया। उन्हें मंदिर, सार्वजनिक तालाबों, सड़कों और कुओं पर समान अधिकार दिलाने के लिए सत्याग्रह किया।
मेला ढोलने वाले के काम को प्रतिष्ठा दिलाने के लिए खुद शौचालय साफ करने लगे। तो उन्होंने अछूतों को क्या नाम दिया? हरिजन। हरि मतलब हम भगवान कहते हैं और जन मतलब उनके बच्चे, भगवान के बच्चे। पर बहुत बड़ी विडंबना थी हमारे देश में कि भगवान के मंदिरों में वो भगवान के बच्चे ही नहीं जा सकते। और मतलब मैं कभी कभार सच में सोचता हूं कि कैसी व्यवस्थाएं थी कि अगर एक इंसान मंदिर में चला जाए मंदिर अपवित्र हो जाएगा, वो इंसान के छूने से दूसरा इंसान अपवित्र हो जाएगा। कैसी व्यवस्थाएं थी। इसलिए ये दोष देना गलत है कि भारत को मुगलों ने बर्बाद कराया है, ये दोष देना गलत है कि भारत को अंग्रेजों ने बर्बाद कराया है। अगर भारत को किसी चीज ने बर्बाद करा तो सिर्फ और सिर्फ जातिवाद ने बर्बाद कराया। कभी भी जग जाते ना, समय रहते भी अगर जग जाते भारत की ऊंची जाति के लोग, तो अगर ये समय हमें आज नहीं देखना पड़ता, अंग्रेज कभी हम पर राज नहीं कर पाते। ये जातिवाद, ये धर्म के आधार पर हमारे मन में भेदभाव, लिंग के आधार पर भेदभाव, पुरुष मर गया तो महिला सती हो जाए, क्यों भाई? ये कहां का न्याय है? क्यों हो जाए? नहीं, तो गलत है। तो मंदिरों में उनको नहीं जाने दिया था, सार्वजनिक तालाबों पे कहीं पर उन्हें कोई अधिकार नहीं था। मतलब मैं सिर्फ इतना कहता हूं उन समय की व्यवस्थाओं के लिए कि जो जानवर है ना, उससे भी बदतर, जो उससे भी बेकार स्थिति अगर किसी की थी तो वो अछूतों की थी, दलितों की थी, शूद्रों की थी। तरवनकोर में, तरवनकोर में वहां पे एक ये भी स्थिति थी कि महिलाओं को अपने स्तन दिखा करके ऊंची जाति के लोगों के सामने से निकलना पड़ता था। स्तन कर, ब्रेस्ट टैक्स उनको देना पड़ता था कि अगर आपको अपने स्तनों को ढकना है तो आपको अपना क्या है, टैक्स देना पड़ेगा। ये व्यवस्थाएं थी। कैसे कह दें, कैसे कह दें कि पूरा भारत का जो इतिहास रहा वो गौरवशाली रहा, बिल्कुल रहा है भारत का इतिहास गौरवशाली, पर कुछ जगह ऐसी रही है जो बहुत कमियां रही। आप गूगल पे पढ़िएगा ब्रेस्ट टैक्स के बारे में, स्तन कर के बारे में, तो जो बहुत स्थितियां हैं वो बहुत ज्यादा दयनीय, बहुत ज्यादा बुरी रही है। ये मैंने एक आपको दलित समुदाय की पिक्चर दिखाई। डॉक्टर अंबेडकर ने 1930 में दलितों को दमित वर्ग एसोसिएशन, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन में संगठित किया। यह है डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, हमारे देश के संविधान निर्माता, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के संस्थापक, और इस देश में दलितों, पिछड़ों, महिलाओं और उस हर वंचित समुदाय के एक मसीहा के रूप में इन्होंने जन्म लिया, जिनको आज खुली सांस, खुली आजादी से रहने की इजाजत इन्होंने दी। आखिरकार अंबेडकर ने गांधी जी की राय मान ली और सितंबर 1932 में पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर कर दिया। पूना पैक्ट है क्या? देखो एक्चुअल में मामला क्या हुआ, जब, अ, 1931 में गोलमेज सम्मेलन में बापू भी जाते हैं और बाबा साहब अंबेडकर भी जाते हैं, तो बाबा साहब अंबेडकर ने वहां पे डिमांड करी कि दलितों के लिए क्या हो, सेपरेट इलेक्ट्रोड हो, सेपरेट इलेक्टोरेट हो। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब यह है कि भैया जब कोई भी दलित समुदाय का कभी भी चुनाव हो तो वहां पे क्या हो, दलित समुदाय के लिए दो वोट हो, एक अपने लोगों के लिए और एक दूसरे लोगों के लिए। और दूसरी व्यवस्था क्या हो कि कुछ सीटें फिक्स्ड हो कि वहां पर दलित समुदाय के लोग ही खड़े होंगे। क्यों दो वोट क्यों कराया गया? क्योंकि जो दलित जहां पे खड़ा हो रहा है वहां पे कभी भी कोई ऊंची जाति का इंसान ये नहीं चाहेगा कि दलित चुनाव जीत करके जाए, तो वो दलित को वोट देगा ही नहीं। ठीक है, तो ये शर्त थी। तो पर गांधी कहते हैं कि नहीं नहीं, ये तो गलत है, हिंदुओं में क्या है, बंटवारा हो जाएगा। गांधी जी अनशन में बैठ जाते हैं, पुणे में रहते हैं वो यरवदा जेल में, वहां पर रहते हैं, अनशन में बैठ जाते हैं। तो बा, बाबा साहब को चिट्ठियाँ जाती है कि आप बचाइए उनको। फिर वहां पे एक समझौता होता है और उस समझौते के तहत कहा जाता है पूना पैक्ट में कि हम सेपरेट इलेक्टोरल नहीं, हम क्या देंगे, जो अनुसूचित जाति के लोग हैं उन्हें आरक्षण देंगे, रिजर्वेशन देंगे। उसके तहत हम आने वाले समय में जब भी भारत आज़ाद हो जाएगा और आज़ादी से पहले जो भी चुनाव लड़े जाएंगे उनमें हम लोग क्या करेंगे, कुछ सीटें आरक्षित कर देंगे और उन पर सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल कास्ट के लोग ही लड़ेंगे। हाँ, उसमें वोट सभी के लोग <coughs> समान ही रहेंगे, सभी लोगों के वोट समान ही रहेंगे। तो ये जो आरक्षण की व्यवस्था जो आई है वो यहाँ पूना पैक्ट से आई है। गांधी जी की डिमांड पर ही आरक्षण की व्यवस्था हमारे देश में आई। सामूहिक अपनेपन का भाव लास्ट एंड फाइनल टॉपिक इस चैप्टर का, फिर ये चैप्टर खत्म। राष्ट्रवाद की भावना तब पनपती है जब लोग यह महसूस करने लगते हैं कि वे एक ही राष्ट्र के अंग हैं, जब वे एक दूसरे को एकता के सूत्र में बांधने वाली कोई साझा बात ढूंढ लेते हैं। तो राष्ट्रवाद की जो भावना है क्या, वो भावना यही तब पनपती है जब हम सभी क्या है, राष्ट्र का एक अंग है। हम हमारे जाति को, धर्म को, लिंग को, सभी मसलों को बढ़ा करके सिर्फ और सिर्फ हम क्या है, हमारे राष्ट्र के बारे में बात सोचें। हम एक ऐसी साझा बात जो सबको बांधने वाली बातें हैं, और हमारे जो साझा बांधने वाली बातें हैं वो क्या है, संस्कृति। हम हमारी संस्कृति को जाने, हम हमारे इतिहास को जाने, हमारे गौरवशाली इतिहास को जाने और हम सब एक होकर के क्या है, लड़ें। इतिहास व साहित्य, लोक कथाएं व गीत, चित्र व प्रतीक सभी ने राष्ट्रवाद को साकार करने में अपना योगदान दिया है। तो इतिहास, साहित्य है, लोक कथाएं हैं, जो लोकल एरिया की जो अपनी कथाएं होती हैं वो सब, इन सब ने क्या है, राष्ट्रवाद को साकार करने में एक बहुत बड़ा रोल निभाया। राष्ट्रवाद के विकास के साथ भारत की पहचान भारत माता की छवि का रूप लेने लगी। ये तस्वीर पहली बार बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने बनाई थी। तो भारत माता की छवि, भारत माता के रूप में हम आजादी के लिए चल पड़े हैं और बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने बनाया। 1870 के दशक में उन्होंने मातृभूमि की स्तुति के रूप में वंदे मातरम गीत लिखा। बाद में से उन्होंने अपने उपन्यास आनंद मठ में शामिल कर लिया। तो किसने लिखा? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने 1870 में वंदे मातरम का गीत लिखा। मद्रास में नटेसा शास्त्री ने the folklores of Southern India के नाम से तमिल लोक कथाओं का विशाल संकलन चार खंडों में प्रकाशित किया। मद्रास में जो नटेसा शास्त्री है उन्होंने फोकलोर्स ऑफ संदर्भ इंडिया, तो जो भारत के तमिल जगहों की जो लोकल कहानियां हैं, वहाँ की कथाएं हैं, वहाँ का इतिहास, उसको चार खंडों में संकलित करके लोगों में प्रकाशित करा, जिससे कि लोग पढ़े और अपने इतिहास को जाने। नटेसा शास्त्री का मानना था कि लोक कथा राष्ट्रीय साहित्य होती है, जो लोक कथाएं, जो लोकल कहानी हमारी, वही राष्ट्रीय साहित्य है। और वो मानते थे कि लोगों के असली विचार और विशेषताओं की सबसे विश्वसनीय अभिव्यक्ति है। तो लोगों के जो असली विचार हैं, जो लोगों की असली विशेषता है, वो क्या है, लोक कथा ही रही है, वही असली अभिव्यक्ति है लोगों की। बंगाल में स्वदेशी आंदोलन के दौरान एक तिरंगा झंडा हरा, पीला, लाल तैयार किया गया। इसमें ब्रिटिश भारत के आठों प्रांतों का प्रतिनिधित्व करते कमल के आठ फूल, हिंदुओं और मुसलमानों का प्रतिनिधित्व करता हुआ एक अर्धचंद्र दर्शाया गया। तो बंगाल में स्वदेशी आंदोलन के दौरान एक तिरंगा झंडा जिसमें हरा, पीला, लाल कलर था और ब्रिटिश भारत के आठों प्रांतों को दर्शाते हुए आठ कमल के फूल और हिंदू मुस्लिम को दर्शाते हुए आधा चंद्र भी वहां पर बनाया गया, जिससे कि प्रतीक था कि हम सब एक हैं।
1921 तक गांधी जी ने स्वराज का झंडा तैयार कर लिया था। यह भी तिरंगा सफेद हरा लाल था। इसके मध्य में गांधीवादी प्रतीक चरखे को जगह दी गई, जो स्वावलंबन का प्रतीक था, जो जुलूसों में ये झंडा थामे चलना शासन के प्रति अवज्ञा का संकेत था। जब जब बापू का झंडा लेकर के चला जाता था तो तब क्या होता था, जो ब्रिटिश सरकार है वो कांपने लगती थी। ये अवज्ञा का कि हम ब्रिटिश सरकार के खिलाफ हैं। और फाइनली जो आज का हमारा तिरंगा है वो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा द्वारा मान लिया जाता है और उसे राष्ट्रीय तिरंगा घोषित कर दिया जाता है, नेशनल फ्लैग उसे घोषित कर दिया जाता है। लोगों को एकजुट करने की इन कोशिशों की अपनी समस्याएं थी। देखो अब जितना हम आज आसान समझ रहे हैं, हम एक घंटे में सवा घंटे में हमने पूरा चैप्टर पढ़ लिया, जितना आसान हम लोग समझ रहे हैं उतना आसान था नहीं ना। बहुत मुश्किलें आई हैं, बहुत मुश्किलें आई हैं। जिस अतीत को गौरवगान किया जा रहा था वह हिंदुओं का अतीत था। तो इसमें यह बात है कि वो हिंदुओं का अतीत था। जैसे मैंने आपको कहा ना कि हमारा इतिहास गौरवशाली रहा है पर सभी के लिए नहीं। अगर आज हम उन दलित जातियों की लोगों से पूछें कि अगर आप पहले का भारत बोलेंगे वो नहीं चुनेंगे, उनके साथ शोषण हुआ, उनके साथ अत्याचार हुआ। अगर हम महिलाओं से कहें कि हम पहले के भारत में लेकर के जाएंगे, नहीं जाना चाहेंगे। गौरवशाली इतिहास सभी के लिए नहीं रहा है, हर, हर पहलू में हमारा इतिहास गौरवशाली नहीं रहा, कहाँ कहाँ हम पे कमियां भी रही और बाकी हमारा इतिहास गौरवशाली रहा। तो काफी लोगों का मानना था वो हिंदुओं का अतीत है, जिन छवियों का सहारा लिया जा रहा था वह हिंदू के प्रतीक थे, इसलिए अन्य समुदाय के लोग अलग थलग महसूस करने लगे थे। पर ऐसी बात नहीं है, सभी को एक साथ एकजुट करने की पूरी पूरी कोशिश थी। इसी के साथ आज हमारा <coughs> भारत में राष्ट्रवाद का जो वन शॉट है वो कंप्लीट होता है। आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, नेक्स्ट कौन सा चाहिए वो भी बताइएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और प्लीज़ बच्चों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप लोगों के पास टाइम है तो प्लीज़ आप एटलीस्ट हिस्ट्री के तो है ना जो पूरे वीडियोज़ है ना वो आप देखें। भारत में राष्ट्रवाद, यूरोप में राष्ट्रवाद, जो भी चैप्टर में पढ़ा रहा हूँ उनके प्लीज़ पूरे वीडियोस देखो, बहुत अच्छे से क्लियर। ज़्यादा बड़े वीडियोस नहीं, मैं पैंतीस चालीस मिनट के वीडियो बनाता हूँ, आप one point two five x की स्पीड पर भी करके देखोगे आप जल्दी से देख लोगे। ओके, वो वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, बाकी नहीं है टाइम तो आप ये भी देखिए, इससे भी आपको बहुत भला होगा। Okay, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।